Glimpses of India, ये वो चैप्टर है जिससे I believe सारे स्टूडेंट्स डरते हैं क्योंकि ये थोड़ा सा लेंदी चैप्टर है। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगी कि डरने की कोई बात नहीं है, ये एक चैप्टर डिवाइडेड है तीन चैप्टर में और इस चैप्टर को हम तीन सेगमेंट्स में ही पढ़ेंगे। तीनों अलग-अलग स्टोरीज हैं, तीनों अलग-अलग कॉन्सेप्ट्स हैं, तो आपको ऐसा लगेगा कि आपने बस तीन छोटे-छोटे चैप्टर्स पढ़े हैं। ओके, सो ये जो चैप्टर है आज हम पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में वो है चैप्टर नंबर 7 आपकी बुक first flight से। तो chapter 7 glimpses of India chapter का नाम है, ये डिवाइडेड है तीन पार्ट्स में। तो जो पहला पार्ट है अ Baker from Goa, इस अ Baker from Goa हम इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। Hello everyone, I Harmeet welcome you all on W S Cube E School. So जैसा मैंने बताया आज हम glimpses of India, ग्लिम्स का मतलब होता है नज़ारा, किसी चीज़ को देखना, ठीक है, ग्लिम्स करना यानी उस चीज़ की थोड़ी सी छाँव, उस चीज़ का शेडो देखना कोई, ठीक है। तो ग्लिम्सेस मतलब एक तरह से नज़ारा आप कह सकते हैं कि इंडिया को हम देखेंगे, इंडिया के ग्लिम्सेस देखेंगे। तो पहला जो ग्लिम्स है वो है गोवा का। ऐसे ही दो और ग्लिम्सेस आप देखेंगे, मतलब टोटल तीन ग्लिम्सेस आप देखेंगे इंडिया के। पहला है गोवा का। गोवा I guess हर कोई, सब आप में से भी सबका ड्रीम होगा कि अपने फ्रेंड्स के साथ एक बार गोवा ज़रूर जाएं। तो ये चैप्टर तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो इस चैप्टर के जो ऑथर हैं उनकी बात करते हैं। ऑथर जो हैं वो हैं लुसियो रॉड्रिगेस, इस चैप्टर के ऑथर का नाम है अ Baker from Goa, ठीक है। ये एक कोंकणी, मतलब जो कर्नाटक कन्याकुमारी एरिया की एक कम्युनिटी होती है, कोंकणी एसेज थे, यानी एसेज लिखा करते थे। काफ़ी सारे आर्टिकल्स इन्होंने लिखे हैं English में, कोंकणी लैंग्वेजेस में, और जो कि काफ़ी सारी मैगजीन्स में छपे हैं। ओके, और ये जो हमारा जो एक, ये जो हम पढ़ने वाले हैं अ Baker from Goa, ये उन्हीं का ही एक ग्लिम्स है, उसी में से ही एक पार्ट लिया गया है, ठीक है। चलिए जी, ठीक है। तो सबसे पहले चैप्टर के बारे में देख लेते हैं कि this is a pen portrait of traditional Goan village. Goan village मतलब गोवा का village. Baker who is still has an important place in his society. Our elders are often heard reminiscing nostalgically about those good old Portuguese days, the Portuguese and their famous loaves of bread. ठीक है, अब यहाँ पर क्या है, ये जो क्या है, ये है एक पेन पोर्ट्रेट। पेन पोर्ट्रेट का मतलब होता है एक पर्सन की पोर्ट्रेट बनाना बट थ्रू यूजिंग पेन। इसका मतलब है कि लिखते हुए, जैसे मैं आपको एक पर्सन के बारे में बताऊं कि वो पर्सन का जो कलर है वो व्हीटिश ब्राउन है, उसकी आईज बहुत बड़ी बड़ी हैं, उसका जो फेस है वो राउंड शेप का है, उसके हेयर ब्लैक हैं, उसकी आईज ब्लू हैं। तो मैंने क्या किया, मैंने उसकी पेंटिंग नहीं बनाई, मैंने उसके बारे में लिखा जिससे आपके माइंड में एक पोर्ट्रेट बन गई। तो ये जो आप पढ़ने वाले हैं अ Baker from Goa, ये एक पेन पोर्ट्रेट है एक गोवन विलेज, गोवा के एक विलेज बेकर का।
ठीक है, जो कि अपनी सोसाइटी में एक इंपॉर्टेंट प्लेस होल्ड करता है, क्योंकि देखिए क्या था कि गोवा में जो मोस्टली कल्चर है ना वो पोर्तुगीज है, क्योंकि पोर्तुगीज से लोग वहाँ पर आकर उन्होंने इन्वेड किया था, वहाँ रहे थे, तो काफ़ी सारा कल्चर उससे मिलता जुलता है। तो जो रेमिनिसिंग नॉस्टैल्जिक, नॉस्टैल्जिक मतलब कहा जाता है कि पुरानी चीज़ों को याद करना, रेमिनिसिंग मतलब जो बहुत ही अच्छी लगती है ना पुरानी बातें हम याद करते हैं कि बचपन में हम ऐसा करते थे, पहले ऐसा हुआ करता था, तो वो पुराने पोर्तुगीज डेज के बारे में कि जब पोर्तुगीज रहा करते थे गोवा में, तो उन बातों को याद करते हैं। और पोर्तुगीज जो होते हैं बहुत अच्छे बेकर होते हैं, तो वो याद करते थे कि उन बेकर्स को और उनके फेमस लोव्स, लोव्स बोला जाता है जो ब्रेड का जो बन होता है, बड़ा बन, उसे हम लोव कहते हैं, ठीक है, कह सकते हैं बंडल ऑफ ब्रेड, ओके। तो उनके ब्रेड को काफी ज्यादा याद करते हैं और यही हम इस चैप्टर में देखेंगे। चलिए फिर शुरू करते हैं। Those eaters of loaves might have vanished but the makers still there. We still have amongst us the mixers, the molders and those who bake the loaves. ठीक है कि भले ही उन बेकिंग लोव्स को खाने वाले चले गए, यानी खाने वाले अब बचे नहीं हैं, लेकिन बनाने वाले मोल्ड, मोल्डर्स मतलब किसी सांचे में रख के हम मोल्ड करते हैं ना, ब्रेड का तो बैटर होता है तो उसको हम एक कंटेनर में डालते हैं और उसकी शेप बन जाती है। तो मोल्डर्स, मिक्सर्स एंड बेकर्स उस लोव्स को बेक करने वाले अभी भी हैं, ठीक है। सो लोव्स आप समझ गए, जैसे मैंने आपको बताया एक शेप जो ब्रेड का होता है, बन समझ लीजिए बड़ा ब्रेड, उसको फिर स्लाइस किया जाता है। जो आप ब्रेड स्लाइस देखते हैं वो एक ब्रेड का स्लाइस होता है, ओके। वैनिश, वैनिश मतलब खत्म हो गए, डिसअपेयर हो गए। मोल्डर्स, मोल्डर्स मतलब जो कि डो को, किसी चीज को क्या करते हैं, मोल्ड करते हैं, डिफरेंट शेप्स में पिरोते हैं। आगे देखते हैं, Those age old time tested furnaces still exist. ठीक है, फर्नेसेस बोला जाता है, ज-, अ, कभी आपने पिज्जा बेक होते हुए देखा हो तो वैसे तो अभी तो ओवन में होते हैं पिज्जा बेक, लेकिन पहले एक फर्नेसेस होते थे, ऐसी अंगीठियां बोल सकते हैं आप, जिसमें बेक होता था। तो वो जो फर्नेसेस हैं वो अभी भी हैं, टाइम टेस्टेड मतलब जो कि सालों साल से चलती आ रही हैं। The fire in the furnaces has not yet been extinguished. Extinguished का मतलब होता है बुझ जाना, तो वो जो फायर है उन फर्नेसेस में लगी हुई वो अभी तक भी बुझी नहीं है, यानी वो अभी भी चल रही हैं। The third, the jingle of the traditional bakers bamboo, ठीक है, जो बेकर्स के जो बैम्बू होते थे जिससे वो बनाते थे, बेक करते थे, उनके थर्ड्स मतलब वो जो लगते थे तो थर्ड की आवाज़ आती है ना, कोई भी, अ, वुड किसी चीज़ से टकराती है तो थर्ड की आवाज़ आती है। जिंगल्स मतलब जब कांटे या चम्मच या चाकू एक दूसरे से टकराते हैं तो जिंगल की आवाज आती है, ठीक है, तो वो जो आवाज है वो अभी भी है। Heralding his arrival in the morning can still be heard in some places. Heralding का मतलब होता है कि वो अपना अराइवल अभी भी, अ, स्ट्रीट्स में जाके मॉर्निंग के टाइम अपना अराइवल अनाउंस करते हैं। कहने का मतलब ये है कि अभी भी वो बेकर्स हैं और अभी भी वो स्ट्रीट्स से निकलते हैं और अराइवल अनाउंस करते हैं कि हम आ चुके हैं, यानी बेकर्स आ चुके हैं, ओके।
आगे देखते हैं, maybe the father is not alive but the son still carries the family profession. These bakers are even today known as pajer in Goa. ठीक है, भले ही फादर जिंदा नहीं है लेकिन उनके जो बेटे हैं वो अभी भी अपनी फैमिली का प्रोफेशन संभाले हुए हैं और इन बेकर्स को आज के टाइम में कहा जाता है पैडर्स गोवा में। ठीक है, peddlers. During our childhood in Goa, the baker used to be our friend, companion and the guide. He used to come at least twice a day, once when he set out in the morning on his selling round and then again when he returned after emptying his huge basket. ठीक है, तो गोवा में क्या होता है कि जो बेकर्स होते हैं वो आ, साइकिल्स पर, रिक्शा पर, गाड़ियों में अपना बेकरी लेकर निकलते हैं, मतलब सामान लेकर निकलते हैं और बेचते हैं। तो यहाँ पर वो पर्सन बता रहा है, ऑथर बता रहे हैं कि बचपन में जो बेकर हुआ करता था वो हमारा फ्रेंड हुआ करता था, हमारा कंपेनियन जिससे हम बात बात करते थे, हमारा फ्रेंड की तरह हुआ करता था। और हम दो टाइम वो हमारे पास आता था, एक तो जाते टाइम जब हम उससे बेकरी के प्रोडक्ट्स खरीदते थे और वापस आते टाइम भी हम उसे देखते थे जब अपनी वो बास्केट खत्म करके, यानी बास्केट को पूरी बेच के वापस आ रहा होता था। आगे देखते हैं, the jingling thud of his bamboo woke us up from sleep and we ran to meet and greet him. Why was it so? Was it for the love of the loaf? Not at all. The loaves were bought by some Pasquin or Bastien, the maid servant of the house. ठीक है, वो कह रहे हैं कि वो जो उसकी जिंगलिंग थर्ड होती थी, यानी उसकी जो बैम्बू जब टकराता था साइकिल से या रिक्शा से, तो जो थर्ड्स होते थे वो हमें नींद से जगा देते थे और हम बस भागे चले जाते थे कि हम उनको मिलें और उन्हें ग्रीट करें, उन्हें हेलो बोलें। अब वो बोल रहे हैं कि ऐसा क्यों था, क्या हमें ब्रेड अच्छी लगती थी इसलिए? नहीं, ब्रेड तो वैसे भी हमारे सर्वेंट्स लेकर जाते थे अंदर, वो खरीदते थे, हम तो ब्रेड इतनी खाते भी नहीं थे, लेकिन हमारा प्यार किससे था? बेकर से था। आगे देखते हैं, what we long for were those bread bangles which we chose carefully, sometimes it was a sweet bread of special make. ठीक है, सो यहाँ पर क्या बोला है, ब्रेड बैंगल्स। ब्रेड ब्रेड के ना, जैसे आपने तो नॉर्मल एक स्लाइस वाली ब्रेड खाई होगी, लेकिन ब्रेड के कई सारे शेप्स होते हैं, जैसे एक कोंकण टाइप की स्पेशल ब्रेड होती है जो कि ऐसे बैंगल्स की शेप में ऐसे ना स्विल्स होते हैं, जैसा आप इधर पिक्चर में देख पा रहे हैं। तो हम उसको लेने की तरफ भागते थे, एक एक करके हम उसको चूज करते थे, और कई बार ये बहुत ही स्वीट टाइप की भी होती थी जो एक स्पेशल ब्रेड होती थी। आगे देखते हैं, the baker made his musical entry on the scene with the jang jang sound of his specially made bamboo staff. ठीक है, बेकर जो था एक म्यूजिकल एंट्री के साथ आता था, मतलब विथ ऐसा लगता था कि वो पीछे कुछ गाना बजाता हुआ आ रहा है। ठीक है, उसकी आवाज ऐसे झंग झंग होती थी जब वो अपनी बैम्बू स्टाफ, स्टाफ मतलब अपनी छड़ी को, स्टिक को स्ट्राइक करता था। One hand supported the basket on his head and the other banged the bamboo on the ground. ठीक है, एक हाथ से वो जो बास्केट थी उसको सर पर रखता था और दूसरे हाथ से जो बैम्बू था उसको जमीन पर बजाता आता था, जिससे लोगों को पता चल जाता था कि बेकर आ चुका है।
He would greet the lady of the house with good morning and then place his basket on the vertical bamboo. We kids would be pushed aside with a mild rebuke and the loaves would be delivered to the servant. ठीक है, वो जो घर की जो हेड लेडी होती थी उसको गुड मॉर्निंग बोलता था और वो बैम्बू को, बैम्बू को नीचे रख के उसके ऊपर जो बास्केट थी उसको रख देता था। ठीक है, तो जैसे ही वहां पर अपनी बस, बास्केट रखते थे, हम बच्चों को बहुत डांट पड़ती थी कि आप लोग पीछे हो जाइए नहीं तो आप ब्रेड गिरा देंगे, और जो ब्रेड होती थी, ब्रेड के लोव्स होते थे, वो सर्वेंट को दे देते थे कि आप अंदर रख के आ जाइए। ठीक है, आगे देखते हैं, but we would not give up, लेकिन हम गिव अप नहीं करते थे। हम क्या करते थे, we would climb a bench और the parapet to peep into the basket. Somehow I can still recall the typical fragrance of those loaves. Loaves for the elders and the bangles for the children. ठीक है, सो वो कहते थे कि तो भी हम हार नहीं मानते थे, हम किसी बेंच पर किसी टेबल पर चढ़ जाते थे ये देखने के लिए बास्केट में क्या है। ठीक है, ब्रेड जो होती थी वो तो एल्डर्स खाते थे, हमारे लिए क्या होते थे वो बैंगल्स होते थे। जैसे मैंने आपको बताया ना, कुछ इस शेप में एक मतलब ब्रेड लोफ होता था। जैसे आप यूं समझ लीजिए जो अपना क्रीम रोल होता है उस तरह से जो एक तरह से ब्रेड लोफ होता था, तो वो क्या करते थे, बच्चों के लिए होता था, और इसीलिए वो बहुत ही एक्साइटेडली बेकर से मिलते थे। Then we did not even care to brush our teeth or wash our mouths properly. And why should we? Who would take the trouble of plucking the mango leaf for the toothbrush? And why was it necessary at all? The tiger never brushed his teeth. Hot tea could wash and clean up everything so nicely after all. अब बच्चे कहते हैं, और I think आपने भी बचपन में बहुत किया होगा, हो सकता है अभी भी करते हो, कि वो बिना ब्रश किए, बिना अपना मुंह धोए और उसकी परवाह नहीं करते थे और जो ब्रेड था उसे खा लेते थे। फिर वो कहते हैं कि हमें करनी भी क्यों चाहिए परवाह, ठीक है, कौन इतनी तकलीफ करेगा कि मैंगो लीफ को प्लग करके, क्योंकि पहले क्या होता था टूथपेस्ट वगैरह तो होते नहीं थे, तो मैंगो लीफ या फिर उसको प्लग करके हम ब्रश करें, ठीक है। और ये नेसेसरी क्यों था? एक टाइगर जो होता है वो भी तो कभी ब्रश नहीं करता, और I think सबने ये सुना होगा अपनी लाइफ में कि शेर जो है कभी ब्रश नहीं करते जब भी किसी को बोला जाता है ब्रश करने के लिए, तो ऐसा नहीं करना, always keep your teeth clean, ठीक है। तो यहाँ पर बोलते हैं कि tiger never brush his teeth, hot tea मतलब जो गर्म चाय है वो सब कुछ साफ कर देगी अंदर, ठीक है। तो वो लोग बिना ब्रश किए चाय और ब्रेड खाने लग जाते थे, ठीक है। Marriage gift are meaningless without the sweet bread known the bowl, just as party or a feast loses its charm without bread, ठीक है। सो जो मैरिज गिफ्ट होते थे, मतलब शादी में जो गिफ्ट दिए जाते थे एक दूसरे को, वो बिना इस स्वीट ब्रेड के बिना अधूरे थे, जिसे हम बोल कहा जाता था, ठीक है। बोल एक टाइप की डिश होती है, ठीक है। और कोई भी बड़ी पार्टी या फीस्ट ब्रेड के बिना तो कंप्लीट होती ही नहीं है, ठीक है। Not enough can be said to show how important a baker can be for a village. और ये कहना, मतलब हम कह ही नहीं सकते कि एक बेकर जो है कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है एक विलेज के लिए। The lady of the house must prepare sandwiches on the occasion of her daughter's engagement.
और जो लेडी ऑफ द हाउस होती है वो अपनी बेटी की सगाई में ज़रूर ही सैंडविचेस बनाती है। और सैंडविचेस बनाने के लिए क्या चाहिए होता है? ब्रेड चाहिए होता है। तो यहाँ पे पता चल रहा है कि ब्रेड की अच्छी खासी इंपॉर्टेंस है in in the society of Goa. Okay, cakes and bolinas are must for Christmas as well as other festivals. Thus, the presence of the baker's furnace in the village is absolutely essential. ठीक है, तो चाहे कोई भी फेस्टिवल हो, जैसे क्रिसमस हो, तो उसमें जो केक्स होते हैं या फिर जो बोलिनाज, बोलिनाज एक तरह की डिश होती है, स्वीट डिश होती है, तो इसके बिना तो कोई भी फेस्टिवल पूरा नहीं है। तो इसीलिए कहा जा सकता है कि ये जो बेकर की जो अंगीठी है, यानी ये जो फर्नेंस है जिसमें वो क्या करते हैं, बेक करते हैं चीजें, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है एक गाँव में। ठीक है, द बेकर और bread seller of those days had a peculiar dress known as kabai. It was a single piece long frock reaching down the knees. In our childhood, we saw bakers wearing a shirt and trousers which were shorter than full length ones and longer than half pants. ठीक है, अभी ये क्या बोल रहे हैं कि जो बेकर और या फिर ब्रेड सेलर होता है उनकी एक उस टाइम में, मतलब पुराने टाइम में एक फिक्स ड्रेस हुआ करती थी। कैसी? एक फ्रॉक की तरह, इस तरह से आप देख सकते हैं, एक फ्रॉक की तरह ड्रेस हुआ करती थी। ठीक है, एक फ्रॉक हुआ करती थी जो कि नीज तक जाती थी, जैसा आप देख पा रहे हैं कि नीज तक एक फ्रॉक टाइप में एप्रन वो पहना करते थे। लेकिन अभी हम बचपन में हमने ये भी देखा है कि कुछ बेकर्स क्या पहनते थे, ट्राउजर्स पहनते थे, शर्ट पहनते थे, जो कि एक फुल लेंथ ट्राउजर से थोड़ी छोटी और जो हाफ पैंट्स होती हैं यानी जो नेकर्स होते हैं उनसे थोड़ी सी लंबी, यानी कह सकते हैं नी लेंथ तक हमने ट्राउजर्स पहनते हुए उन्हें देखा है। ओके, तो ये बेकर की एक समरी बता रहे हैं वो। उसी के साथ में ये बोल रहे हैं writer that even today anyone who wears a half pant which reaches just below the knees invites the comment that he is dressed like a padder. ठीक है, अब यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि इवन आज भी अगर कोई पर्सन एक ऐसी हाफ पैंट पहनता है जो कि उसकी नीज से थोड़ी नीचे जाती है, ठीक है, तो अभी भी उसे ये बोला जाता है कि तुम बिल्कुल पैडर जैसे। पैडर कौन था? बेकर। ठीक है, तो ये चीजें याद रखिएगा कि बेकर को उस टाइम में गोवा में क्या बोला जाता था? पैडर। तो अभी भी तुम क्या पैडर की तरह क्या कर रहे हो, कपड़े पहने हुए हैं तुम्हारे। Okay, so the baker usually collected his bills at the end of the month. Monthly accounts used to be recorded on some wall in pencil. Baking was indeed a profitable profession in the old days. The baker and his family never starved. ठीक है, सो जो बेकर था, जो भी हमारी डेली बेकरी लेकर आता था या फिर हम कह सकते हैं ब्रेड्स लेकर आता था, उसके लिए मंथली एक अकाउंट बनता था। मतलब मंथ के बाद में, जैसे दूध वाले भैया क्या करते हैं, डेली दूध देके जाते हैं, मंथ के एंड में पैसा ले जाते हैं, वैसे ही बेकर्स करते थे। तो हम वॉल पर उनका हिसाब लिख कर रखते थे कि इस दिन इतने रुपए की ब्रेड ली, इस दिन इस दिन रुपए की ली, और फिर वो एंड में जाते थे। तो इससे क्या होता है, पता चलता है कि बेकिंग एक प्रॉफिटेबल प्रोफेशन था।
और जो फैमिलीज थी बेकर्स की वो कभी भी स्टार्व्ड मतलब भूखी नहीं रही, ठीक है, मतलब अच्छा खासा वो पैसा कमाते थे, ठीक है। सो ये यहाँ पर इन्होंने क्या बोला है, ठीक है, आगे देखते हैं। He and his family and his servants always looked happy and prosperous. Their plump physique was an open testimony to this. Even today, any person with a jackfruit-like physical appearance is easily compared to a baker. ठीक है, तो बेकर्स क्या होते थे बेसिकली, आप बेकर्स को यूं समझिए हलवाई की तरह, ठीक है। तो बेकर की फैमिली, बेकर के सर्वेंट्स हमेशा बहुत हैप्पी रहते थे और उनका इसीलिए कैसे पता चलती थी ये चीज़ कि वो बहुत ज़्यादा हैप्पी रहते हैं, खाते पीते घर के, कि उनका जो शेप था बॉडी का वो बहुत ही उनका पेट निकला हुआ, एक कह सकते हैं प्लम फिजिक्स, मतलब ऐसे फूले हुए उनके शरीर होते थे, फिजिक मतलब बॉडी स्ट्रक्चर, तो उनका प्लम फिजिक यानी काफी फूला हुआ उनका शरीर रहता था और इससे पता चलता था ओपन टेस्टिमोनी, मतलब ओपन टेस्टिमोनी, टेस्टिमोनी का मतलब होता है पब्लिक स्टेटमेंट देते थे कि हम बहुत ज्यादा खुश हैं, खाते पीते घर से हैं। तो आज भी कहीं ना कहीं अगर कोई ऐसा पर्सन है, जैक फ्रूट, जैक फ्रूट एक फ्रूट होता है बहुत ही बड़ा सारा, तो अभी भी अगर किसी का बॉडी जैक फ्रूट जैसी होती है तो उसे कहा जाता है कि तुम बिल्कुल बेकर लग रहे हो, यानी बिल्कुल हलवाई जैसे हो, तो आप हलवाई से इसको रिलेट कर सकते हो, ठीक है। The Baker from Goa, इस चैप्टर में पूरी समरी बताई गई है बेकर की। जो राइटर हैं उन्होंने बहुत ही अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया है कि उनकी लाइफ में बचपन में बेकर्स कितने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया करते थे, ठीक है। अब हम देखेंगे इस चैप्टर के क्वेश्चंस, इस मतलब पार्ट के क्वेश्चंस, ठीक है। तो सबसे जो फर्स्ट क्वेश्चन है एक इस चैप्टर का वो देख लेते हैं, that what are the elders in Goa nostalgic about. जो गोवा में बड़े लोग थे वो किस बारे में बहुत ज्यादा नॉस्टैल्जिक थे, यानी उनके माइंड में मेमोरीज थी जो सोचा करते थे, ठीक है जी। तो इसका आंसर होगा the elders in Goa were heard reminiscing nostalgic about the good old Portuguese days and their famous loaves of bread, ठीक है। तो जो गुड ओल्ड पोर्टुगीज टाइम था, जब पोर्टुगीज वहां रहा करते थे, पोर्टुगीज कल्चर था और उनके जो ग्रेट ब्रेड्स हुआ करती थी उसके बारे में वो क्या करते हैं, सोच विचार करते हैं, उनको याद करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं कि is bread making still popular in Goa, how do you know. क्या ब्रेड मेकिंग अभी भी है गोवा में और आपको ये चीज कैसे पता है? The author mentioned that the eaters of the famous bread loaves might have vanished, but the makers were still there. ठीक है, यहाँ पर ऑथर ने चैप्टर में बोला है कि जो ईटर्स हैं यानी जो खाने वाले जो पोर्तुगीज पीपल हैं, भले ही वो चले गए हों लेकिन वो ब्रेड्स बनाने वाले अभी भी हैं, ठीक है। He mentions the age-old time-tested furnaces existed and their fire had still not extinguished. उन्होंने बताया है कि वो जो फर्नेसेस हुआ करती थी, जो वो ओवन हुआ करते थे, जो अंगीठियां हुआ करती थी, वो अभी भी है, ठीक है, और अभी भी उनकी जो फायर है वो उसमें जल रही है, बुझी नहीं है। Hence we can say that the bread making is still popular in Goa. तो अभी इसीलिए हम कह सकते हैं कि जो ब्रेड मेकिंग है वो अभी भी पॉपुलर है गोवा में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the baker called. Baker को क्या बोला जाता है? याद, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, वन मार्क में आ सकता है कि बेकर को क्या बोला जाता है गोवा में, पेजर, ठीक है, P A D E R, pajer, okay.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, when would the baker come every day, why did the children run to meet him. ठीक है, बेकर जो था वो कब आया करता था डेली, और बच्चे जो थे वो उससे मिलने के लिए क्यों भागा करते थे। ठीक है, इसका आंसर देखते हैं कि the baker would come to twice every day, once he would set out early in the morning and the second time when he returned after emptying his huge basket by selling all his bread. ठीक है, जो बेकर था एवरी डे दो बार आया करता था, एक तो सुबह जब वो जाता था मार्केट जाता था, ब्रेड बेचता था तब वो जाता था, और सेकेंड टाइम जब वो मार्केट से वापस आ रहा होता था अपनी एम्प्टी जो बास्केट है एम्प्टी करके, यानी सारी ब्रेड बेच के जब वो वापस आ रहा होता था तब वहां पर घर पर आता था वो। The children would run to meet him as they loved to eat loaves and longed to have bread bangles which they chose carefully. Sometime it was sweet bread of special make. ठीक है, तो बच्चे क्यों भागकर जाते थे? क्योंकि वो ग्रीट करते थे जाकर बेकर को, और वो क्या ब्रेड लोव्स को खाना अच्छा लगता था। और यहाँ पर ब्रेड बैंगल्स की बात हुई है, जो कि ब्रेड बैंगल्स एक स्पेशल ब्रेड हुआ करती थी, और एक कई बार मीठी तरीके की भी ब्रेड हुआ करती थी। तो ये सारी चीजें बच्चों को खाना बहुत पसंद था, इसीलिए वो भाग कर बेकर से मिलने जाते थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं, match the following what is a must. ठीक है, इनमें से क्या चीजें मस्ट हैं, जैसे मैरिज गिफ्ट्स के लिए क्या चीजें मस्ट ही थी। ठीक है, अभी अपन सबको इसको मैच करेंगे। पार्टी और फीस के लिए क्या चीजें इंपॉर्टेंट थी। ठीक है, तो अभी अपन इसको एक बार कर लेते हैं। देखिए सिंपल सा है क्वेश्चन। ठीक है जी, तो मैरिज गिफ्ट के लिए एक स्वीट ब्रेड बोल जिसको कहा जाता था वो मैरिज गिफ्ट में दी जाती थी, कंपल्सरी थी। पार्टी और फीस्ट में ब्रेड तो चलती है, उसके बिना आप कोई भी खाना नहीं खा सकते। ठीक है, डॉटर की एंगेजमेंट पर क्या बनते थे? सैंडविचेस बनते थे, चैप्टर में हमने पढ़ा है। और क्रिसमस पर केक्स एंड बोलिनास। ठीक है, ये चीज याद रखनी है, चैप्टर में भी हमने पढ़ी है। ठीक है, तो मैरिज गिफ्ट्स के लिए sweet bread called bowl, party और फीस्ट के लिए ब्रेड चाहिए होती थी, डॉटर्स एंगेजमेंट के लिए सैंडविच एंड क्रिसमस के लिए केक एंड बुलिनास। ठीक है, तो ये चीजें आपको मैच करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what did the bakers wear in the Portuguese days when the author was young. अब आपसे पूछा गया है कि बेकर किस तरह के कपड़े पहने जाते थे। ठीक है, अब यहाँ पर दो तरीके के कपड़े बताए गए हैं। पहला पोर्टुगीज टाइम में क्या कपड़े पहनते थे बेकर्स, और दूसरा कि जब ऑथर यंग था तब लोग क्या कपड़े पहनते थे। ठीक है, पहला आंसर देखते हैं कि in the Portuguese days the bakers were usually dressed up in a peculiar dress known as kabai. ठीक है, तो पोर्टुगीज टाइम में एक पॉपुलर ड्रेस पहनते थे जिसका नाम कबाई था। It was a single piece long frock reaching down to the knees. ठीक है, एक लॉन्ग फ्रॉक हुआ करती थी जो कि नीज से थोड़ा नीचे जाती थी। Okay, During the author's childhood days, तो ये तो पहली बात हो गई पोर्टुगीज टाइम की। दूसरी बात क्या हो रही है कि ऑथर के चाइल्डहुड डेज में, तो ऑथर के चाइल्डहुड डेज में he saw the bakers wearing a shirt, trousers which were shorter than full length ones and longer than the half pants, ठीक है। सो यहाँ पर जब ऑथर जो यंग थे यानी चाइल्डहुड में थे, तब बेकर्स क्या पहना करते थे, शर्ट पहनते थे और पैंट पहनते थे। और पैंट कैसी होती थी, ना तो फुल पैंट होती थी ना हाफ पैंट होती थी, मतलब कैपरीज होती थी, ठीक है। सो ये हम लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who invites the comment he is dressed like a pedlar, why? कि किस पर्सन को ऐसा कहा जाता था कि इसने बिल्कुल बेकर जैसे यानी पेडर जैसे कपड़े पहने हुए हैं, किस पर्सन को बोला जाता था और क्यों बोला जाता था, ठीक है। आंसर क्या होगा कि any person who wears a half pant that reaches just below the knees invites this comment, he is dressed like a pedlar, ठीक है। जो ऐसा पर्सन जिसने आपकी ऐसी कोई पैंट पहनी हुई है जो कि नीज से थोड़ी नीचे जा रही है यानी कैपरी बन रही है, तो उसको क्या बोला जाता था कि आपके कपड़े किसके जैसे हैं, बिल्कुल पेडर जैसे हैं यानी बेकर जैसे हैं। ऐसा क्यों बोला जाता था? Because the baker who is popularly known as Pedder in Goa used to dress in a similar fashion. इसी तरह के कपड़े पेडर पहना करते थे, ठीक है। तो जो भी पर्सन ऐसी पैंट पहनता है जो कि हाफ पैंट से थोड़ी सी बड़ी है, नीच से नीचे जा रही है, उसे क्या बोला जाता था, ड्रेस लाइक अ पैडर या फिर बेकर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, where were the monthly accounts of baker record? Bakers के जो मंथली अकाउंट्स होते थे, मतलब कि कितनी ब्रेड ली, किस दिन ली, ये कहाँ रिकॉर्ड किए जाते थे? तो बहुत ही सिंपल सा answer, the bakers usually collected their bills at the end of the month and month के एंड में वो लोग कलेक्ट करते थे अपना पैसा, and their monthly accounts were recorded on some wall in the house with a pencil. और उनके जो अकाउंट्स होते थे वो की, वो क्या किए जाते थे, हाउस की वॉल पर लिखे जाते थे एक पेंसिल से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि what does a jackfruit like appearance mean? Jackfruit की अपीयरेंस जैसा मतलब क्या होता है, मतलब एक पर्सन को हम बोल रहे हैं कि आपकी शेप जो है जैक फ्रूट फ्रूट जैसी है, तो इसका मतलब क्या है, ठीक है। आंसर इसका होगा कि a jackfruit like appearance means a plump physiques, मतलब तो जैक फ्रूट का मतलब है कि किसी पर्सन का इस तरह से शरीर होना, ठीक है, इस तरह से शरीर होना मतलब पेट भी उसका गोल है, काफी एकदम फूला हुआ पर्सन है, तो जैक फ्रूट भी एक फ्रूट होता है, ठीक है। तो अब baker used to resemble such a physique since it was believed that he and his family never starve, ठीक है। बेकर को फिजिक, ऐसी फिजिक बेकर की होती थी ऐसे प्लम्पी, तो जिसे कहा जाता था जैक फ्रूट की तरह है। इससे ये पता चलता था कि बेकर की फैमिली और बेकर कभी भी भूखे नहीं रहे हैं। Baking was a lucrative, lucrative मतलब प्रॉफिटेबल, ठीक है, ल्यूक्रेटिव मतलब profitable profession, and the baker, his family and his servants always looked happy and prosperous with their physical appearance. और उनकी बॉडी को देखकर ऐसा लगता था कि ये लोग बहुत ज्यादा खुश हैं, प्रोस्पेरस हैं, क्योंकि वो एकदम ऐसा बोला जाता है ना, आपको भी कई बार बोला जाता होगा, जो भी हेल्दी पीपल होते हैं दे आर लाइक मतलब खाते पीते घर के हैं, तो सारे बेकर्स को ऐसा समझा जाता था कि सारे खाते पीते घर के हैं, और जस्ट because उनका पेट थोड़ा बड़ा रहता था, प्लम्पी फिजिक हो, फिजिक्स होती थी, जिसे हम क्या बोलते थे, जैक फ्रूट लाइक अपीयरेंस, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा।
Midway between Mysore and coastal town of Mangalore sits a piece of heaven that must have drifted from the kingdom of God. ठीक है, इन्होंने बहुत ही अच्छे से डिफाइन किया है कि मिडवे मतलब मैसोर एक शहर है और मैसोर और मैंगलोर के बीच में एक छोटा सा जगह है, एक पीस ऑफ हेवन है जिसे शायद किंगडम ऑफ गॉड यानी गॉड की किंगडम से नीचे लाया गया है। ड्रिफ्टेड अवे मतलब कैरिड अलोंग जेंटली, ठीक है। सो मतलब गॉड की जो किंगडम थी उस हेवन से छोटा सा टुकड़ा लाकर नीचे जमीन पर रखा हुआ है और उसका नाम क्या है? Coorg, ठीक है। This land of rolling hills is inhabited by a proud race of martial men, beautiful women and wild creatures. ठीक है, ये जो, अ, लैंड ऑफ रोलिंग हिल्स है, यहाँ पर काफी सारी रोलिंग हिल्स हैं। यहाँ पर इनहेबिटेड एक proud race of martial man, martial man मतलब जो मार्शल बेसिकली बोला जाता है जैसे वॉर लड़ने वाले योद्धा, ऐसे टाइप मैन, बहुत ही ब्यूटीफुल वुमेन और वाइल्ड क्रिएचर्स यानी जंगली जो क्रिएचर्स होते हैं उन्होंने कैरी किया है इस जगह को, यानी ये तीन चीजें यहाँ पर मोस्टली पाई जाती हैं। ओके, Coorg और कोडागू दो नाम है, Coorg और Kodagu. The smallest district of Karnataka is home of evergreen rainforest, spices, coffee plantation. जो ये Coorg है जिसे कोडागू भी बोला जाता है, ये कर्नाटका का सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है और यहाँ पर एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट यानी जो कभी नहीं, आ, कह सकते हैं झड़ते हैं, यानी हमेशा ग्रीन रहते हैं, ऐसे रेन फॉरेस्ट यानी ऐसे जंगल्स हैं, ऐसे स्पाइसेस बहुत सारे यहाँ पर मिलते हैं और कॉफी प्लांटेशन यानी कॉफी के बागान हैं। Okay, evergreen rain forest cover 30% of this district. इस डिस्ट्रिक्ट का 30% कौन कवर करते हैं? एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट, मतलब, अ, जो एवरग्रीन सदाबहार ये जो जंगल है वो। During the monsoons it pours enough to keep many visitors away. The season of joy commences from September and continues till March. The weather is perfect with some showers thrown in for good measure. ठीक है, मानसून में तो इतनी ज्यादा यहाँ पर बारिश होती है कि कोई भी विजिटर यहाँ नहीं आता, लेकिन जो बहुत ही अच्छा सीजन यहाँ पर रहता है यानी बहुत ही हैप्पीनेस का जो सीजन रहता है वो रहता है सितंबर से और कंटिन्यू रहता है मार्च तक, मतलब मार-, सितंबर से मार्च तक आप यहाँ जा सकते हो। The weather is perfect, weather एकदम परफेक्ट होता है with some showers throw in for good measures. एक अच्छी खासी मतलब छो-, थोड़ी बहुत बारिश हो जाती है जो कि बहुत ही मनभावनी होती है। ओके, आगे देखते हैं। The air breathes for invigorating coffee, coffee estates and colonial bungalows and stand tucked under tree canopies and prime corners. The fiercely independent people of Coorg are possibly of Greek or Arabic descent. ठीक है, यहाँ पे बोला गया है कि एयर में इन्विगोरेटिंग, इन्विगोरेटिंग मतलब होता है बहुत ही strong, healthy, full of energy, एक ऐसी अरोमा पूरे यहाँ पर हवा में फैला हुआ होता है कॉफी का। ठीक है, कॉफी स्टेट्स हैं यहाँ पर, कॉलोनियल बंगलाज हैं। कॉलोनियल बंगलाज मतलब जो ब्रिटिश टाइम में बनाए गए थे। उसके अलावा और ये जो बंगलाज हैं ये क्या है, कैनोपीज ट्रीज होते हैं ना, जो इस शेप में, मैं आपको एक बार बता देती हूँ, जो क्रिसमस ट्री आपने देखा होगा तो इस शेप में जो हमारे ट्रीज होते हैं उन ट्रीज यहाँ पर बने हुए हैं और इनके नीचे बंगलाज हैं, ठीक है। और प्राइम कॉर्नर्स में यानी काफी अच्छी जगहों पर, प्राइम मतलब बहुत ही हेयर बेस्ट जगह पर। The fiercely independent people of Coorg are possibly of Greek, जो जितने भी यहाँ पर जो फियर्सली, फियर्सली मतलब ज्यादातर यहाँ पर क्या है, इंडिपेंडेंट यानी आजाद लोग हैं जो कि, अ, मतलब उन्हें और कहीं जाने की जरूरत नहीं है, कोई काम ढूँढने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर ही उनके लिए बहुत काम है। ये मोस्टली कहाँ के हैं, ग्रीक और अरेबिक डिसेंट से, यानी या तो ग्रीक के वंशज हैं या फिर अरेबिक, अ, जगह से हैं, ठीक है। तो ये दो आपको कल्चर्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट देखते हैं कि as one story goes, a part of Alexander's army moved south along the coast and settled here when return became impractical, ठीक है। एक स्टोरी ये कहती है कि अलेक्जेंडर की जो एक पार्ट थी आर्मी की वो साउथ की तरफ चले गए, मतलब अलेक्जेंडर, अ, नॉर्थ की तरफ चला गया, एक छोटी सी जो उसकी आर्मी का पार्ट था वो साउथ की तरफ चला गया और वो साउथ कोस्ट की तरफ जाने के बाद में और यहाँ पर इधर Coorg में आके सेटल्ड हो गए क्योंकि वापस जाना उनके लिए पॉसिबल नहीं था, ठीक है। These people married amongst the locals and their culture is apparent in the martial traditions, marriage and religious rites, which are distinct from Hindu mainstream, ठीक है। और इन्हीं लोगों ने वहाँ के जो लोकल पीपल थे उनके बीच में उनकी शादियाँ हुई और मोस्टली जो है यहाँ मार्शल ट्रेडिशन यानी जो वॉर लड़ाई वाले जो ऐसे ट्रेडिशन थे वो चालू हुए। आ, यहाँ पर बैड सेंस में नहीं है बल्कि यहाँ पर वॉर के सेंस में है, यानी लोग योद्धा बने और मैरिज और रिलीजियस राइट्स जो थे वो पुराने ही अलेक्जेंडर के टाइम के चले, जो कि हिंदू मेन स्ट्रीम मतलब जो हिंदू कल्चर होता है उससे थोड़ा सा अलग है, ठीक है। आगे देखते हैं। The theory of Arab origin draws support from long black coat with an embroidery waist belt worn by Kodavus, known as Kupia, as resemble the kufiya worn by the Arabs and the Kurds. ठीक है, और यहाँ पर बोला जा रहा है, चलो इससे तो क्या हो गया, पता चल गया कि ग्रीक, क्योंकि अलेक्जेंडर क्या था वो ग्रीस से आया था तो वो ग्रीक था, लेकिन अरेबिक कैसे पता चला कि अरेबिक टाइप के भी लोग यहाँ पर हैं कि देखिए ये पता चलता है कि लॉन्ग ब्लैक कोट जो पहनते थे ऐसे लोग लॉन्ग, लॉन्ग ब्लैक कोट पहनते हैं और वेस्ट पर एक एम्ब्रॉयडरी वाली बेल्ट बांधते हैं जो कि जिसको बोला जाता है कुडावूस, ठीक है, और उसको कुपिया भी बोला जाता है। ये मतलब उसी के जैसा है जैसे कि अरेबियन पीपल पहनते हैं अपनी ड्रेस, मतलब उनकी ड्रेस और अरेबियन पीपल की ड्रेस और जो Coorg में लोग रहते हैं उनकी ड्रेसेस काफी मिलती जुलती हैं। और जो अरेबिक में जो कुफिया ड्रेस है वो यहाँ की कुपिया ड्रेस बोली जाती है। तो इससे कहीं ना कहीं पता चलता है कि इस ट्रेडिशन में, इस कल्चर में अरेबिक थोड़ा सा रिसेम्बलेंस है। ओके, आगे देखते हैं। Coorgi homes have a tradition of hospitality and they are more than willing to recount numerous tales of valor related to their sons and father. ठीक है, जो कुर्गी होम्स हैं उनमें एक ट्रेडिशन रहता है हॉस्पिटैलिटी का, यानी बहुत ही मन भावन होते हैं ये, ये हर गेस्ट को, हर रिलेटिव को बहुत ही प्यार से welcome करते हैं, बहुत ही हॉस्पिटलेबल होते हैं ये लोग। ठीक है, तो और इनसे ये पता चलता है कि ये कि इनके जो टेल्स ऑफ वेलर हैं, यानी जो इनके परदादाओं की, दादाओं की जो कहानियां हैं, जो वीर गाथाएं हैं, उनको सुनाने में ये कभी नहीं थकते हैं, यानी they are proud to their culture and they are very hospitable. Okay, चलिए आगे देखते हैं। The Coorg regiment is one of the most decorated in Indian Army and the first chief of Indian Army General Cariappa was a Coorgi. ठीक है, जिन लोगों को नहीं पता उनको बता देती हूँ, first chief of Indian Army जो थे वो थे जनरल करियप्पा, बहुत ही डेकोरेटेड आर्मी ऑफिसर थे और वो एक कुर्गी थे। और ये जो कुर्गी रेजिमेंट है ये इंडिया की सबसे ज्यादा डेकोरेटेड यानी सबसे ज्यादा मेडल्स इसी रेजिमेंट को मिले हैं। तो इंडियन आर्मी की सबसे ज्यादा डेकोरेटेड रेजिमेंट है ये। Even now, Kodavus are the only people in India permitting to carry firearms without a license. And Kodavus India के इकलौते ऐसे लोग हैं जिन्हें firearms यानी guns, pistol रखने allowed हैं without any license. नहीं तो सबको लाइसेंस लेना पड़ता है। ठीक है, सो मतलब आप समझ सकते हैं कि they are into the war and they are really powerful yet wisdomous. ठीक है, क्योंकि फायर आर्म्स किसी को भी अलाउ नहीं होते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। The river Kaveri obtains its water from the hills and forest of Coorg. Kaveri जो रिवर है वो Coorg के जंगलों से, हिल्स से ही पानी लेती है, यानी शुरू यहीं से होती है। ओरिजिन जो कावेरी का है वो कहाँ से है? Coorg से। Mahseer, mahseer a large fresh water fish abound in these waters. और इन्हीं पानी में एक महाशीर, एक लार्ज बड़ी सारी एक फ्रेश वाटर की फिश है जो इन्हीं पानी में मिलती है। Kingfishers dive for their catch while squirrels and langurs drop partially eaten fruits for the mischief of enjoying the splash and the ripple effect in the clear water. ठीक है, जो किंगफिशर्स होते हैं यानी जो मछुआरे होते हैं वो उन फिश को पकड़ने के लिए डाइव करते हैं उसी पानी में, और जो लंगूर्स होते हैं और जो स्क्वेरल्स होते हैं वो आधे खाए हुए फ्रूट्स को पानी में फेंकते हैं, जिससे पानी में आपने देखा होगा ना, पानी में हम कुछ भी चीज फेंकते हैं तो किस तरह से एक स्वर्ल इफेक्ट बनता है, इस तरह से स्वर्ल इफेक्ट बनता है, तो उसको देखकर खुश होती हैं वो बहुत ज्यादा, और कहीं ना कहीं मछुआरों को लगता है कि वहां पर फिश है, तो ये कौन मस्ती करता है उनके साथ? लंगूर्स एंड स्क्वेरल्स। तो स्क्वेरल्स और लंगूर्स क्या करते हैं, छोटे छोटे फ्रूट्स पानी में फेंकते हैं जिससे स्प्लैश इफेक्ट बनता है। ओके, चलिए आगे देखते हैं। Elephants enjoy being bathed and scrubbed in the river by their mahouts. Mahouts बोला जाता है महावत जिसको बोला जाता है, जो कि एलिफेंट को राइड करता है। तो एलिफेंट्स को बहुत अच्छा लगता है नहलाना और स्क्रब करना। स्क्रब मतलब रब करना किसी चीज से, एलिफेंट्स को बहुत अच्छा लगता है, तो उनके जो महाउट्स हैं वो ये सारी चीजें करते हैं।
आगे देखते हैं, the most laid back individuals become converts to the life of high energy adventure with river rafting and canoeing. ठीक है, तो जो most laid back, laid back का मतलब होता है बहुत ही रिलैक्स्ड जो लोग होते हैं वो भी यहाँ पर कन्वर्ट हो जाते हैं एक एडवेंचरस पर्सन में, जब वो क्या करते हैं, राफ्टिंग करते हैं या कैनोइंग करते हैं। राफ्टिंग को आपको पता है एक छोटी सी प्लास्टिक की बोट होती है जिसको बहुत ही तेज पानी में वो लोग चलाते हैं, और कैनोइंग मतलब एक नैरो बोट होती है जिसको क्या करते हैं, ट्रैवल करते हैं उसमें बैठ के, जैसे आपने कश्मीर वगैरह में देखा होगा। ठीक है, तो मतलब इवन जो बहुत ही रिलैक्स पर्सन होते हैं वो भी आकर यहाँ पर एडवेंचरस हो जाते हैं, वहाँ का माहौल ही कुछ ऐसा है। ठीक है, इसके अलावा रैपलिंग वो लोग करते हैं, रॉक क्लाइंबिंग करते हैं, माउंटेन बाइकिंग करते हैं। पता है आपको कि माउंटेन में छोटी जो टायर वाली बाइक होती है उसको लेकर चलाना, क्लाइंबिंग, रॉक क्लाइंबिंग मतलब रॉक्स पर चढ़ना, और रैपलिंग का मतलब जैसे रॉक क्लाइंब कर ली और फिर उसी रस्सी से नीचे की तरफ आना। तो ये सारे एडवेंचरिंग जो चीजें होती हैं वो Coorg में होती है, तो आपको भी Coorg जरूर जाना चाहिए। Numerous walking trails in this region are a favourite with trekkers. बहुत सारी वॉकिंग ट्रेल्स हैं यहाँ पर। ट्रेल्स मतलब ऐसे कुछ छोटे-छोटे रास्ते हैं जो कि लोगों ने चलकर बनाए हैं। ये लोग जो ट्रैकर्स होते हैं यानी जो ट्रैक करते हैं, ट्रैक क्या होता है, नॉर्मली पहाड़ों पर चढ़ना, ठीक है, नॉट माउंटेनियरिंग की बात नहीं कर रही मैं, बट ऐसे किसी अच्छे से ग्रीन रास्ते पर चलना, वो ट्रैकर्स होते हैं। तो ट्रैकर्स के लिए भी ये बहुत ही फेवरेट जगह है Coorg। Birds, bees and butterflies are there to give you company. यहाँ पर बर्ड्स हैं, बीज हैं, बटरफ्लाईज हैं आपको कंपनी देने के लिए। Macaques, Malabar squirrels, langurs, slender loris keep a watchful eye from the tree canopy. I do however prefer to step aside for wild elephants. ठीक है, तो यहाँ पर ये जानवर बता रहे हैं, मकाक्स हो गए, मालाबार स्क्विरल्स हो गई, लंगूर्स हो गए एंड स्लेंडर लोरीज, ये जानवर हैं सारे। ये जो ट्रीज होते हैं, जैसे मैंने आपको ट्रीज बताया, कैनोपीज ट्रीज, उनके ऊपर बैठकर आपको देखते रहते हैं। ठीक है, यहाँ पर हमारे ऑथर कह रहे हैं I prefer to step aside, कि जैसे ही जंगली जो हाथी होते हैं मुझे उनसे डर लगता है तो मैं उनसे दूर हट जाता हूँ। ठीक है, आगे देखते हैं, the climb to the Brahmagiri hills brings you into a panoramic view of the entire misty landscape of Coorg. और जब आप ब्रह्मगिरी हिल्स की तरफ चढ़ जाते हो, ये Coorg में ही है, तब आपको पेनोरमिक, पेनोरमिक मतलब एक पेनोरमा बहुत ही एकदम वाइट जगह आपको दिखती है, बहुत ही वाइट जगह दिखती है, मतलब पूरा Coorg यहाँ से नजर आता है। The entire misty landscape of Coorg, Coorg का पूरा लैंडस्केप आपके सामने आ जाता है। A walk, walk across the rope bridge leads you to the 64 acre island of Nisargadhama. ठीक है, और एक जो रोप ब्रिज है अगर आप उसको क्रॉस करके जाते हो तो आप एक आइलैंड में पहुंच जाते हो, और 64 एकड़ की एक जगह है जो कि एक आइलैंड बना हुआ है, ठीक है, जिसका नाम है Nisargadhama. Running into Buddhist monks from India's largest Tibetan settlement at nearby Bylakuppe is a bonus. और इसी के साथ में एक बुद्धिस्ट मॉन्क्स का एक इंडिया का सबसे बड़ा तिब्बतन सेटलमेंट है, यानी जो बुद्धिस्ट मॉन्क्स थे वो वहां पर आके रहे हुए हैं और ये सबसे बड़ी जगह है जो उन्होंने कैप्चर की हुई है एट नियर बाय बायलाकुप्पे, जो कि Coorg के पास ही है। एक बोनस स्टेप है, यानी आपको यहाँ जरूर जाना चाहिए। आप जब ये रोप यूज करके 64 आइलैंड में जाएंगे तो आपको बहुत ही अच्छी जगह देखने को मिलेंगी जिसका नाम है बायलाकुप्पे। ठीक है, तो ये था हमारा Coorg. ठीक है, I hope आपको Coorg घूमने में बहुत मजा आया होगा। अभी इसी चैप्टर के हम क्वेश्चन आंसर्स भी करेंगे। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो ये है कि वेयर is Coorg, Coorg कहाँ है? सो Coorg और कोडागू जो इसका नाम है is the smallest district of Karnataka that is located midway between Mysore and Mangalore. ठीक है, कर्नाटका में है Coorg और मैसूर और मैंगलोर के बीच में एक छोटी सी जगह है और जो ये Coorg है ये कर्नाटका का सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है। ओके, तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the story about Kodavu people's descent? Kodavu people यानी जो Coorg के लोग हैं उनके डिसेंट की, यानी उनके पिछले की, उनके आने की, मतलब किस तरह से वो उस जगह पर आके रहे, उनकी क्या हिस्ट्री है उनके पीछे। ठीक है, देखते हैं। The fiercely independent people of Coorg are believed to be the descendants of Greek or the Arabic origin. ठीक है, या तो वो ग्रीक या फिर अरेबिक ओरिजिन से हैं। As the story goes, a section of Alexander's army moved south along the coast and settled there when they could not return to their country. ठीक है, ऐसा माना जाता है कि अलेक्जेंडर जो कि ग्रीक था वो अपनी आर्मी के साथ जब इंडिया आया था तब उसकी आर्मी का एक पार्ट साउथ की तरफ चला गया था जो कि Coorg में जाकर सेटल हो गए थे वो लोग वहां पर, क्योंकि वापस जाना पॉसिबल नहीं था। Okay, These people married amongst the locals and their culture is apparent in the martial tradition, marriage and religious rites which are distinct from the Hindu mainstream. ठीक है, तो वहीं से ही इन लोगों ने जो वहाँ के लोकल्स थे वहां से शादी करी और इनके जो तौर तरीके हैं, जो इनकी शादियां जिस स्टाइल में होती हैं, जिस तरह के इनके ट्रेडिशंस हैं, वो सारे कहीं ना कहीं जो ग्रीक लोग हैं उनके जैसी है, ना कि हिंदुइज्म जैसी। ठीक है, जो इनका जो डिसेंट था वो कहाँ से था? ग्रीक या फिर अरेबिक से था। This is a beautiful story about Kodavu people descent. ठीक है, तो ये जो स्टोरी है अलेक्जेंडर वाली आर्मी वाली, इससे पता चलता है वो ग्रीक या फिर अरेबिक डिसेंट से बिलोंग करते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो बेसिकली ये थोड़ा सा इसमें चार पार्ट्स हैं इस क्वेश्चन में। सो क्वेश्चन क्या है, what are some of the things you now know about Coorg? तो ये जो चीजें हैं इनके बारे में आप अभी इस चैप्टर से क्या-क्या समझे। पहला, the people of Coorg, Coorg के लोगों के बारे में। The main crop of Coorg, कि Coorg की मेन क्रॉप के बारे में। The sports it offers to tourist, वो स्पोर्ट्स जो कि ये लोग अपने टूरिस्ट को ऑफर करते हैं। The animals you are likely to see in the Coorg, और वो एनिमल्स जो कि Coorg में आप ज्यादातर देखेंगे। And its distance from Bangalore and how to get there, और इसकी बेंगलोर से डिस्टेंस। ठीक है, देखते हैं आगे। तो सबसे पहले तो लोगों के बारे में जो अभी हमने पहला क्वेश्चन पढ़ा ना, वो ही आपको एज it is लिख देना है कि उनका जो ग्रीक बैकग्राउंड था, अरब से बिलोंग करते थे, अरब और ग्रीक बैकग्राउंड से, उसके अलावा they are very hospitable and they are more willing to recount numerous trails of bravery, और उन्हें बहुत ही प्राउड है अपने दादाओं, अपने परदादाओं की जो वेलर की जो स्टोरी थी, उनके जो शौर्य की गाथाएं थी, उन पर बहुत ज़्यादा उन्हें प्राउड है। और इसी वजह से, और इनफैक्ट सबसे बड़ी बात कि Kodavus people are the only people in India who are allowed to keep firearms without any licence, ठीक है, बिना किसी लाइसेंस के they are allowed to carry firearms, ठीक है, जो कहीं भी नहीं है, तो ये भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये चीज़ हमने सीखी लोगों के बारे में। दूसरा पार्ट देख लेते हैं कि कौन सी क्रॉप है, तो coffee is the main crop of Coorg. Coorg की जो मेन क्रॉप है वो है कॉफी, ठीक है। वहाँ की जो ब्रीथ्स है, वहाँ की जो हवा है, उसमें कॉफी की रिफ्रेशिंग फीलिंग है, ठीक है। The air breathes of invigorating coffee, coffee estates and colonial bungalows stand tucked under the tree canopies and prime corners of the town, ठीक है। तो कॉफी आपको इसका आंसर लिखना है, और पूरी जो उसकी हवा है वहां पर कॉफी की स्मेल होती है, तो दिस इज वंडरफुल। नेक्स्ट देखते हैं कि यहाँ पर स्पोर्ट्स, वो स्पोर्ट्स जो कि Coorg अपने टूरिस्ट को ऑफर करता है। Coorg offers a variety of high energy adventure sports that include, ठीक है, हाई एनर्जी एडवेंचर स्पोर्ट्स देता है अपने टूरिस्ट को, जैसे कि रिवर राफ्टिंग, ठीक है, रिवर राफ्टिंग जब छोटी सी रिवर में बहुत ही तेज चलते हुए पानी में, छोटी सी बोट में बहुत ही तेज चलते हुए पानी में आप क्या करते हो, राफ्टिंग करते हो, यानी पानी को काटते हो आगे बढ़ते हो। कैनोइंग, कैनोइंग मतलब एक शांत पानी में बोट चुपचाप तैर रही है और उसमें आप बैठे हो, ठीक है। रैपलिंग, रैपलिंग मतलब जब आप पहाड़ से नीचे उतरते हो। रॉक क्लाइंबिंग, रॉक को चढ़ना। माउंटेन बाइकिंग, बाइक लेकर और माउंटेन पर चढ़ना, और ट्रैकिंग, ये सारे स्पोर्ट जो एडवेंचर स्पोर्ट्स हैं ये Coorg ऑफर करता है अपने टूरिस्ट को, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं वो एनिमल्स जो कि आप Coorg में देखेंगे, वो हैं macaques, Malabar squirrel, langur, slender loris, wild elephant etcetera. ये कुछ आप एनिमल्स देखेंगे। उसके अलावा बर्ड्स देखेंगे, बीज देखेंगे, बटरफ्लाईज देखेंगे, ठीक है। तो ये जितने भी आपको नाम याद आए उस टाइम आप लिख दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कि बेंगलोर से कितना दूर है, तो बेंगलोर से 250 टू 260 किलोमीटर्स दूर है बेंगलोर से, ठीक है। और वहां पहुंचने के दो रूट हैं। पहला रूट है मैसूर से, जो कि सबसे ज्यादा लोग यही लेते हैं, और अदर रूट है नीलमंगल, कुनिगल, चरयन पटना, ठीक है। ये उधर कर्नाटका में ही एक जगह है, तो आप डायरेक्टली वहां पहुंचकर वहां से बाय रोड आप Coorg जा सकते हैं, ठीक है। तो ये दो चीजें जो हमारी ये पांच चीजें थी, ये हमने इस चैप्टर से सीखी। ओके, सो चैप्टर शुरू होता है एक ट्रेन के सीन के साथ। ट्रेन में आप जाते हैं, ट्रेन स्टेशन पर जाते हैं, जब आप जब ट्रेन में ट्रैवल करते हैं तो कुछ इस तरह का माहौल आपको दिखाई देता है। उसी से ही ये चैप्टर शुरू होता है कि चाय गरम गरम चाय, आपने सबने सुना होगा। जब भी आप ट्रेन में जाते हैं तो ये आवाज़ आपको ज़रूर सुनाई दी है। A vendor called out in a high pitched voice, ठीक है, चाय गरम गरम चाय, ऐसे एक वेंडर, वेंडर मतलब कोई भी जो बेचने वाले होते हैं ना, छोटी मोटी चीज जैसे चाय, कुछ चिप्स, स्नैक्स वगैरह जो बेचते हैं, तो उन्हें हम वेंडर्स बोलते हैं, ठीक है। मतलब एक छोटा सा दुकानदार जो बेसिकली कैरी करता है अपना सामान साथ में। तो कि एक वेंडर बहुत तेज आवाज में, हाई पिच्ड आवाज में चिल्लाता है कि चाय गरम। He came up to their window and asked, चाय साहब, ठीक है, वो हमारी विंडो पर आता है और कहता है कि चाय साहब, मतलब कि आप चाय लेंगे। Give us two cups, Pranjal said. हमें दो कप चाय दे दीजिए, प्रांजल कहता है। तो प्रांजल कौन है? जो मैंने अभी दो फ्रेंड की बात की है, दो जनों की बात की है, उसमें से एक का नाम है प्रांजल। नाम से ही पता चल रहा है ये कहीं ना कहीं एक बंगाली नाम है, ठीक है। They sipped the steaming hot liquid. Almost everyone in their compartment was drinking tea too. ठीक है, उन्होंने ये स्टीमिंग हॉट लिक्विड, यानी यहाँ पर टी की बात हो रही है, मतलब एकदम जो ये गर्म लिक्विड है यानी चाय है, ये वो सिप किया उन्होंने, ठीक है। और उनके कंपार्टमेंट, कंपार्टमेंट, कंपार्टमेंट मतलब उनका जो कोच था, उस कोच में हर एक पर्सन ऑलमोस्ट चाय पी रहा था, ठीक है। तो काफी अच्छा यहाँ पे ट्रेन का माहौल बना दिया। मुझे तो ट्रेन्स बहुत ज़्यादा पसंद है, ऑनेस्टली आपको बताऊं तो I love trains, ठीक है। तो आप भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि क्या आपको ट्रेन्स ज़्यादा पसंद है, या आपको कार से ट्रैवल करना अच्छा लगता है, या आपको फ्लाइट्स अच्छी लगती हैं, या फिर आपको बसेस अच्छी लगती हैं। मुझे I love train on any time, ठीक है। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। Do you know that over 80 crore cups of tea are drunk every day throughout the world? क्या आपको पता है एक पूरे दिन में 80 करोड़ कप्स ऑफ टीज पी जाते हैं? और ये जो चैप्टर है ये तो काफी पहले लिखा गया है, अभी ये जो नंबर दिया हुआ है ये ट्रिपल या फोर टाइम हो चुका होगा। ओके, राजवीर सेड, राजवीर बोला, ठीक है, राजवीर हमारा दूसरा पर्सन हो गया। Whew exclaimed Pranjal, tea is really popular. तो व्यू व्यू बोला जाता है सरप्राइज की सच में वेल uh, टी जो है वो बहुत ज्यादा पॉपुलर है। ओके, आगे देखते हैं। The train pulled out of the station. Pranjal buried his nose in his detective book again. Rajveer too was an ardent fan of detective stories, but at the moment he was keener on looking at the beautiful scenery. ठीक है, train pulled out of the station, इसका मतलब ट्रेन वहां से जाने लगती है, मतलब स्टेशन से निकलती है और प्रांजल जो है वापस अपनी नोज को बरी कर लेता है, मतलब वापस पढ़ने लग जाता है। बुक हम कैसे पढ़ते हैं, इस तरह से पढ़ते हैं, तो हमारी नोज एक तरह से बरी हो जाती है। तो प्रांजल अपनी नोज को वापस बरी कर देता है डिटेक्टिव बुक्स में, मतलब ऐसी बुक्स जिसमें कोई डिटेक्टिव स्टोरीज हो उसमें बरी कर देता है, यानी वापस पढ़ने लग जाता है। राजवीर भी एक आर्डेंट, आर्डेंट का मतलब होता है बहुत ही पैशनेट था डिटेक्टिव स्टोरीज के बारे में, यानी उसको बहुत अच्छा लगता था डिटेक्टिव स्टोरीज पढ़ना, लेकिन अभी वो फोकस कर रहा था, ठीक है, बाहर जो ब्यूटी थी वहां पर, क्योंकि जिस जगह पर वो थे वो काफी सुंदर थी, तो बाहर की ब्यूटी पर वो ज्यादा फोकस कर रहा था, मतलब बाहर देखना उसको ज्यादा पसंद था, ठीक है। कीनर का मतलब है एक्सट्रीमली ईगर, मतलब वो एक्साइटेडली बाहर देख रहा था कि बाहर कैसा सीन है। आगे देखते हैं। It was green green everywhere, हर तरफ हरा हरा था।
Rajveer had never seen so much greenery before, और राजवीर ने इससे पहले इससे ज्यादा ग्रीनरी कभी नहीं देखी थी। Then the soft green paddy fields gave way to the tea bushes, और ये जो सॉफ्ट ग्रीन पैडी फील्ड्स थी, ठीक है, पैडी का मतलब है जहां पर राइस उगाया जाता है, gave way to tea bushes, और इसके साथ साथ में क्या थी, टी की बुशेस भी उगी हुई थी, यानी टी और पैडी यानी राइस दोनों उगे हुए थे। It was a magnificent view, ठीक है, मैग्निफिसेंट मतलब एक्सट्रीमली ब्यूटीफुल व्यू था। Against the backdrop of densely wooded hills, a sea of tea bushes stretched as far as the eye could see. ठीक है, एक वुडेड हिल्स मतलब काफी ज्यादा जंगल वाली हिल्स के बाद में आप देखोगे तो सिर्फ टी टी के ही बागान है, यानी चाय के ही बागान है, और जहां तक आपकी नजर जाती है वहां तक आपको टी मिलेगी, मतलब चाय मिलेगी। Okay, dwarfing the tiny tea plants were tall sturdy shade trees, the orderly rows of bushes busily around doll like figures. ठीक है, अब यहाँ पर कैसे वो सीन बता रहे हैं कि देखिए इस तरह से टी उगी हुई थी और साथ साथ में बड़े बड़े पेड़ उगे हुए थे। उनके सामने टी के जो ट्रीज थे, प्लांट्स थे, वो बहुत छोटे लग रहे थे, तो बड़े बड़े ऐसे पेड़ उगे हुए थे वहां पर। स्ट्रॉन्ग, स्टर्डी का मतलब होता है स्ट्रॉन्ग, और ड्वार्फिंग मतलब किसी चीज को छोटा दिखाना यानी बोना दिखाना। ठीक है, orderly rows of bushes busily moved doll like figures, और ये जो प्लांट्स थे ट्री के, ये कैसे फील हो रहे थे जैसे कि कुछ डॉल्स वहां पर खड़ी हैं। ओके, आगे देखते हैं। In the distance was an ugly building with smoke billowing out of tall chimneys. ठीक है, थोड़ी सी डिस्टेंस पर एक अगली सी बिल्डिंग थी, मतलब टूटी फूटी बिल्डिंग थी, जिसकी चिमनी से धुआं जो था, स्मोक जो था, वो बाहर की तरफ निकल रहा था। बिलोइंग का मतलब कोई चीज बाहर की तरफ निकलना। Okay, hey a tea garden, Rajveer cried excitedly. Hey देखो एक चाय का बागान है, बहुत ही एक्साइटेडली वो चिल्लाया। Pranjal, who had been born and brought up on a plantation, didn't share Rajveer's excitement. ठीक है, अब यहाँ पर क्या था, अब हमको हमको पता चला कि प्रांजल क्यों नहीं बाहर देख रहा था, because he was born and brought up in the plantation, मतलब वो उसी एरिया में पैदा हुआ और जन्मा था, तो उसके लिए ये चीज़ तो नॉर्मल थी। ठीक है, जैसे for example we I born and brought up in the desert area, तो मुझे डेजर्ट एरिया इतना इंटाइज नहीं करेगा, लेकिन जो बाहर से लोग आते हैं, राइट, जैसे फॉरेनर्स आते हैं, तो वो ज़्यादातर उनको बहुत अच्छा लगता है ये डेजर्ट्स, सैंड ड्यून्स वगैरह देखना। Okay, oh this is a tea country now, he said, Assam has the largest concentration of plantation in the world. ठीक है, तो वो जो प्रांजल है वो कहता है कि अब हम टी कंट्री में पहुंच चुके हैं, यानी असम जो है वो खुद में ही एक टी कंट्री है, और असम जो है दुनिया का सबसे ज्यादा लार्जेस्ट कॉन्सेंट्रेशन ऑफ प्लांट्स है, मतलब सबसे ज्यादा प्लांट जो है वो असम में है पूरी दुनिया में। ठीक है, तो ये चीज प्रांजल बता रहा है राजवीर को। आगे देखते हैं।
You will see enough gardens to last you a lifetime. I have been reading as much as I could about tea. Rajveer said, no one really knows who discovered tea, but there are many legends. ठीक है, अब यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर प्रांजल उसको कह रहा है कि तुम्हें बहुत सारे यहाँ पे गार्डन्स दिखेंगे और जब तक तुम उसको देखना चाहते हो तुम देख सकते हो, मतलब तुम्हारी लाइफ के एंड तक भी तुम्हें वो याद रहेंगे, इतने सारे गार्डन्स तुम देखोगे यहाँ पर, मतलब काफी सारे गार्डन्स हैं। ठीक है, और यहाँ पर राजवीर कह रहा है कि मैं टी के बारे में ना बहुत ज्यादा मैंने पढ़ाई की है, यानी स्टडी की है मैंने टी के बारे में कि टी कहाँ से ओरिजिनेट हुई, किसने ओरिजिनेट की, किसने इसको डिस्कवर किया। ठीक है, तो राजवीर आगे कहता है कि किसी को नहीं पता कि टी को डिस्कवर किसने किया है, लेकिन बहुत सारे लेजेंड्स हैं। लेजेंड्स मतलब ऐसी स्टोरीज हैं जो बताती हैं कि टी यहाँ से डिस्कवर हुई थी। ठीक है, what legends, अब प्रांजल पूछता है कि क्या legends? Well, there is the one about Chinese emperor who always boiled water before drinking it. One day, a few leaves of the twig burning under the pot fell into the water, giving it a delicious flavor. ठीक है, अब यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि एक चाइनीज एम्परर था जो कि हमेशा पानी को पीने से पहले बॉईल करता था। तो एक दिन जब उसका पॉट में पानी गर्म हो रहा था तो ऊपर से पेड़ से कुछ ट्विग की लीव्स थी वो आकर गिर गई और जिसकी वजह से उस पानी को एक स्पेशल फ्लेवर मिला, एक एरोमेटिक मतलब बहुत ही खुशबूदार फ्लेवर मिला पानी को। ठीक है, It is said that they were tea leaves. ठीक है, और ऐसा कहा जाता है कि वो जो लीव्स थी वो टी लीव्स थी। टेल मी अनदर, तो यहाँ पर प्रांजल कहता है कि मेरे को एक और बताओ। स्कॉफ्ड प्रांजल, स्कॉफ्ड का मतलब है हंसता है वो कि देखो कितनी फनी स्टोरी है, या फिर कितना क्या, या फिर प्रांजल को लगता है कि वो ऐसे ही बोल रहा है, झूठ बोल रहा है, this is a mythology. ठीक है, तो प्रांजल कहता है कि मुझे और बताओ। We have an Indian legend too, हमारे पास एक इंडियन लेजेंड भी है, मतलब एक इंडियन स्टोरी भी है। Bodhidharma, an ancient Buddhist ascetic, cut out his eyelids because he felt sleepy during meditations. Ten tea plants grew out of the eyelids. The leaves of these plants, when put in hot water and drunk, banished sleep. Okay, देखो अब यहाँ पर बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि एक बौद्धि धर्म में एक बुद्धिस्ट एसेटिक था, एसेटिक आप यूं मान लीजिए एक मॉन्क था, ठीक है। उस पर्सन ने क्या किया, वो मेडिटेशन में रहना चाहता था, लेकिन वो जब भी मेडिटेशन करता वो सो जाता था, तो इसीलिए उसने अपनी आईलेट्स जो थी वो काट दी थी, ठीक है, कट कर दी थी उसने, जिससे वो सो ना पाए। I don't know what is the reason. तो वो आईलेट्स जहाँ गिरी ना, वो वहां पर कुछ प्लांट्स उगाए, उन प्लांट्स को माना गया कि ये प्लांट्स टी हैं जिनको पीने से नींद नहीं आती है, यानी नींद उड़ जाती है। I think तभी से ही ये आपने देखा होगा कि सुबह उठते ही लोग चाय पीते हैं और ऐसा सोचते हैं कि उन्हें नींद नहीं आएगी, यानी उनकी नींद उड़ जाएगी। I don't know whether it is true और नॉट, ठीक है, बट ऐसा माना जाता है, ठीक है। बैनिश्ड का मतलब है गेट रिड ऑफ, मतलब आप नींद नहीं आएगी। ओके, आगे देखते हैं। Tea was first drunk in China, Rajveer added, as far back as 2700 BC. In fact, words such as tea, chai, chini are from Chinese. ठीक है, अब यहाँ पर क्या है कि टी सबसे पहले चाइना में पी गई थी, ठीक है, 2700 बीसी में।
और ये जो सारे वर्ड्स हैं, चाय, चीनी, टी, ये सारे वर्ड चाइनीज हैं, ठीक है। Tea came to Europe only in the sixteen century and was drunk more as medicine than a beverage, ठीक है। टी जो है यूरोप में सिक्सटीन सेंचुरी में आई थी, यानी 1501 से लेकर 1599 तक, ठीक है। तो उस टाइम यूरोप में एक दवाई की तरह चाय पी जाती थी, ना कि एक बेवरेज यानी एक पीने वाली चीज की तरह। The train clattered into Mariani Junction. The boys collected their luggage and pushed their way to crowded platform. ठीक है, जो ट्रेन थी वो क्लैटर्ड मतलब मरियानी जंक्शन पर जाकर खड़ी होगी। क्लैटर मतलब जैसे एक ट्रेन जा रही है दूसरी ट्रेन आ रही है, मतलब रुक गई वहां पर। बॉयज ने अपने सामान को कलेक्ट किया और पुश करते हुए उस प्लेटफॉर्म से वो निकले, ठीक है। आगे देखते हैं, Pranjal's parents were waiting from them. Pranjal के पेरेंट्स जो थे वो वहां पर वेट कर रहे थे उनके लिए। Soon they were driving towards Dekiabari, the tea garden managed by Pranjal's father. Soon वो कहाँ जाने लगे, डेकियाबारी, जहां वो वो टी गार्डन था जिसको प्रांजल के फादर मैनेज करते थे। An hour later the car veered sharply off the main road. They crossed a cattle bridge and entered Dekiabari tea estates. ठीक है, वीड का मतलब कार जो थी वो शार्पली मतलब बहुत जल्दी से मेन रोड पर आ गई कार। वहां पर उन्होंने एक कैटल ब्रिज मतलब एक छोटा सा ब्रिज क्रॉस किया एंड फिर वो डेकियाबारी मतलब जिस जगह पर वो जा रहे थे उस टी स्टेट में पहुंच गए। On both sides of gravel road were acre upon acre of tea bushes, all neatly pruned to the same height. ठीक है, ग्रेवल का मतलब होता है ऐसे उबड़ खाबड़ रोड पर आप देखोगे तो एकड़ों में एकड़ों में टी प्लांटेशन थे, मतलब चाय के बागान थे और उनकी ऑलमोस्ट सेम ही हाइट थी। प्रून का मतलब होता है इस तरह से उनकी कटिंग की हुई थी कि वो सेम हाइट के लग रहे थे। Groups of tea pluckers with bamboo baskets on their backs wearing plastic aprons were plucking the newly sprouted leaves. ठीक है, कि जैसे टी है तो आपने बस पूरा पूरा पेड़ उठाया और उसको आ, कट करके और कंज्यूम कर लिया, नहीं। टी के जो फ्रेशली लीव्स होती हैं उनको तोड़ा जाता है, प्लक किया जाता है। तो आपने मूवीज वगैरह में देखा होगा तो जो टी प्लकर्स होते हैं वो इस तरह से फ्रेश लीव्स तोड़ते हैं और उनके पीछे एक बास्केट लगी होती है उसमें वो डाल देते हैं, ठीक है। तो ऐसे पूरी जो ट्री प्लकर्स थे वो वहां पर घूम रहे थे, उनके बैक पर बैम्बू बास्केट थी और उन्होंने प्लास्टिक एप्रन्स, एप्रन्स मतलब खाना बनाने से पहले आपने देखा होगा ना एक एप्रन पहना जाता है जैसे कि कपड़े गंदे ना हो, तो वैसे ही उन्होंने एप्रन्स पहने हुए थे और वो क्या कर रहे थे, न्यूली स्प्राउटेड लीव्स को, यानी जो नई पत्तियां आई हुई थी चावलों पर, उसको तोड़कर अपने बैग डाल रहे थे। आगे देखते हैं, Pranjal's father slowed down to allow a tractor pulling a trailer load of tea leaves to pass. ठीक है, प्रांजल के फादर ने स्लो डाउन किया मतलब रोका एक ट्रैक्टर को जो कि टी लीव्स को लेकर जा रहा था, ठीक है।
This is the second flush और sprouting period, isn't it Mister Barua? Rajveer asked. It last from May to July and yields the best tea. यहाँ पर जो राजवीर है वो मिस्टर बरुआ यानी प्रांजल के फादर से बोल रहे हैं, ये सेकंड फ्लश मतलब सेकंड फ्लश मतलब जो स्प्राउटिंग पीरियड जब सेकंड टाइम टी पर लीव्स आती हैं, पहली बार आ गई तो वो तोड़ ली, तो दूसरी टाइम जो लीव्स आती हैं और ये मई टू जुलाई तक रहता है और इसमें ही सबसे अच्छी टी लीव्स उगती हैं और सबसे अच्छी चाय होती है। तो ये राजवीर को पहले से ही पढ़ के आया है, क्योंकि राजवीर, मैं जैसे बताया कि राजवीर पहले से ही पढ़ चुका है टीज वगैरह के बारे में, तो वो पूछ रहा है, ठीक है। You seem to have done your homework before coming, Pranjal's father said in surprise. तो प्रांजल के फादर ने सरप्राइज में बोला कि तुमने शायद यहाँ आने से पहले तुम पढ़ाई करके आए हो, होमवर्क मतलब यहाँ आने से पहले यहाँ की सारी जानकारी लेकर आए हो, ठीक है। Yes mister Barua, Rajveer admitted, Rajveer ने एडमिट किया कि यस uh, बिल्कुल I admit करता हूँ इस चीज को, but I hope to learn much more while I am here, लेकिन मैं यहाँ रह के और भी सारी चीजें सीखना चाहता हूँ। तो ये था हमारा चैप्टर glimpses of India का Part-3। चैप्टर हमारा खत्म हो गया, लेकिन अभी हम इसके क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। चलिए अब देख लेते हैं कि ये जो हमने Part-3 किया इसके क्वेश्चन एंड आंसर्स, ठीक है। तो बेसिकली आपको करना क्या है, ये कुछ सेंटेंसेस दिए हुए हैं और आपको शफल करके वर्ड्स दिए हुए हैं और आपको इन्हीं वर्ड्स को पुट करना है इन सेंटेंसेस में, ठीक है। इन सब का मीनिंग मैं भी मैं आपको बताती जाऊंगी और साथ ही ये भी बताती जाऊंगी कि कौन से सेंटेंस में कौन सा वर्ड आएगा, ओके। सबसे पहले देखते हैं कि a heavy dash has been forecast due to low pressure in Bay of Bengal, ठीक है। सो यहाँ पर लिखा हुआ है कि एक हैवी कुछ चीज का फोरकास्ट किया गया है, यानी एस्टिमेशन लगाया गया है कि बे ऑफ बंगाल में प्रेशर बढ़ने से ये चीज होगी, ठीक है। अब जब भी एटमॉस्फेयर में प्रेशर बढ़ता है, आपको पता है साइंस का क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है कि क्या होता है, बारिश आती है, ठीक है, रेन। अब रेन का देखो कि इनमें से कौन सा ऐसा वर्ड है जो कि रेन के लिए है, ठीक है। हमने लेंचो वाला चैप्टर पढ़ा था, लेंचो में भी ये वर्ड आया था। लेंचो वाले में रेन को क्या बोला गया था, डाउनपोर, ठीक है। तो इसीलिए ये वाला जो वर्ड है ये यहाँ पर आएगा। रेन का सिनोनिम क्या होगा, डाउनपोर। तो जब भी प्रेशर बनता है तो हम क्या होता है, रेन होती है। तो रेन के लिए क्या वर्ड यूज करेंगे, डाउनपोर। नेक्स्ट हमारा सेंटेंस देखते हैं कि Rakesh will dash dash major surgery tomorrow morning, कि राकेश जो है कल सुबह एक मेजर सर्जरी करेगा। तो जैसे कि डांस होता है, सिंगिंग होती है, सर्जरी होती है, इनके लिए हम वर्ड यूज करते हैं परफॉर्म। मतलब क्या वर्ब यूज होगी, परफॉर्म, कि ये लोग क्या करेंगे, सर्जरी को परफॉर्म करेंगे, डांस को परफॉर्म करेंगे, सिंगिंग को परफॉर्म करेंगे। तो परफॉर्म का ही जो सिनोनिम है वो है अंडरगो, ठीक है। अंडरगो मतलब किसी चीज को परफॉर्म करना या किसी चीज को प्रोसेस करना इज नोन एज परफॉर्म, ठीक है। तो अंडरगो हम वर्ड यूज करेंगे। ओके, थर्ड वाला आप सेंटेंस देखते हैं कि my brother is responsible for dash of our family property, कि हमारी प्रॉपर्टी के डैश के लिए मेरा ब्रदर रिस्पॉन्सिबल है। अब फैमिली प्रॉपर्टी को हम क्या कर सकते हैं, तीनों में से एक वर्ड चूज कर लो, अपकीप, डाउनफॉल, वॉक इन, ठीक है। तो डाउनफॉल का मतलब होता है पतन, तो किसी चीज का पतन हो रहा है तो उसके लिए मेरा जो ब्रदर है वो ही रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। तो डाउनफॉल मतलब किसी चीज को डिमिनिशाइज करना, यानी किसी चीज को और भी खराब कर देना, दैट इज डाउनफॉल, ठीक है। नेक्स्ट हमारा सेंटेंस दे, देखते हैं, the rate dash for this accountancy course is very high. इस अकाउंटेंसी कोर्स के लिए जो रेट है वो बहुत ज्यादा हाई है, तो रेट के, के लिए क्या आएगा, देखो डाउनफॉल तो कट हो गया, अब आएगा अपकीप। अपकीप का मतलब होता है कि अभी जो इसकी प्राइस रखी गई है वो क्या है, बहुत ज्यादा हाई है, तो अपकीप इसके लिए आएगा। अब बच गया हमारा फिफ्थ सेंटेंस के लिए वर्ड, तो उसके लिए आएगा वॉक इन। वॉक इन क्या होता है, सेंटेंस पढ़ते हैं पहले। She went to an enterprise company to attend a dash interview. वो एक एंटरप्राइज कंपनी में गई एक डैश इंटरव्यू को कंडक्ट करने, यानी एक walk in. Walk in interview का मतलब होता है ऐसा इंटरव्यू जिसमें आपका अपॉइंटमेंट फिक्स नहीं होता, आप सिर्फ जाइए और इंटरव्यू दे दीजिए, ठीक है। पहले आपको कुछ भी अप्लाई नहीं करना पड़ता, सिर्फ आप वॉक कीजिए अंदर और आप इंटरव्यू दे सकते हैं, that is called walk in interview. Okay, so वो एक कंपनी में गई और उसने एक वॉक इन इंटरव्यू दिया। ओके, सो ये देख सकते हैं ये पांचों सेंटेंसेस के वर्ड्स यहाँ पर फिल हो चुके हैं, आप इसको नोट कर सकते हैं और अपनी बुक में भी देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको लिखा हुआ है कि देखिए ये कुछ सेंटेंसेस दिए हुए हैं और इन सेंटेंसेस के साथ में आपको कुछ वर्ब्स दी हुई हैं। इन वर्ब के साथ में आप, तो यहाँ पर मैंने लास्ट चैप्टर में आपको बताया था फ्रेजल वर्ब्स के बारे में, तो वैसे ही आपको ये जो वर्ब्स हैं इनको एक किसी दूसरी वर्ब या फिर किसी प्रपोजिशन के साथ जोड़ के एक वर्ड बनाना है जो कि यहाँ पर कंप्लीटली अच्छी तरीके से फिट होगा, ठीक है। सबसे पहले देखते हैं हमारा फर्स्ट जो सेंटेंस है, the army attempted unsuccessfully to dash the government, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि आर्मी ने अटेम्प्ट किया गवर्नमेंट को अनसक्सेसफुली क्या करने का, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ऐसा वर्ड फिट करना है जो कि थ्रो के साथ परफेक्टली फिट हो। तो यहाँ पर जो वर्ड जाएगा वो वैसे तो काफी वर्ड्स यहाँ पर जा सकते हैं, लेकिन एक वर्ड यहाँ पर होता है ओवर थ्रो, ठीक है। थ्रो तो मैं ऐड कर रही हूँ, उसके साथ में मैं एक प्रपोजिशन ऐड कर रही हूँ जिसका मतलब है ओवर। तो ओवर थ्रो का मतलब होता है किसी को किसी जगह से उखाड़ फेंकना, यानी उनकी अथॉरिटी को हटा देना। तो आर्मी ने अटेम्प्ट किया कि वो गवर्नमेंट को हटा दे, ठीक है। कई देशों में आपने देखा होगा कि आर्मीज क्या करती हैं, गवर्नमेंट को वहां से हटा देती हैं। तो overthrow would be the right word for this sentence.
नेक्स्ट हमारा सेंटेंस देखते हैं, scientist are on the brink of major dash in cancer research. ठीक है, अब यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि साइंटिस्ट एक ब्रिंक पर है, मतलब साइंटिस्ट ढूँढने ही वाले हैं कैंसर रिसर्च में एक मेजर, मतलब कह सकते हैं एक मेजर अचीवमेंट वो अचीव करने वाले हैं, जो कैंसर के लिए कह सकते हैं आप कि वो एक इलाज ढूँढने वाले हैं। तो यहाँ पर वर्ड लिखा हुआ है ब्रेक, ठीक है, तो यहाँ पर जो सही वर्ड यूज होगा ब्रेक के साथ वो बेसिकली देखिए दो वर्ड मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगी कि सबसे पहले एक वर्ड की बात कर लेते हैं ब्रेक आउट। ठीक है, ब्रेक आउट का मतलब होता है कोई चीज स्प्रेड हो जाना, फैल जाना, लेकिन वो वर्ड यहाँ फिट नहीं होगा। यहाँ पर वर्ड है वो ये फिट होगा ब्रेक थ्रू। ठीक है, ब्रेक थ्रू एक वर्ड होता है, वो वर्ड फिट होगा। और ब्रेक थ्रू का मतलब है किसी चीज को एक्सेल करना या फिर कोई चीज डिस्कवर करना। ठीक है, तो साइंटिस्ट क्या करने वाले हैं, एक मेजर डिस्कवरी करने वाले हैं कैंसर रिसर्च पर। ऑलराइट, नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, the state government plans to build a dash for Bhubaneswar to speed up traffic on main highway. Main highway पर ट्रैफिक बढ़ाने के लिए वो क्या बर-, करना चाहते हैं, भुवनेश्वर में एक कुछ चीज बिल्ड करना चाहते हैं। ठीक है, नॉर्मली आपने देखा होगा कि इस तरह से हाईवेज होते हैं और इन हाईवेज को कनेक्ट करने के लिए छोटी-छोटी ऐसे रोड्स होती हैं जो कि इन हाईवेज को लेड करती हैं। ठीक है, जैसे ये सिटी एरिया है तो इस सिटी एरिया से छोटी रोड्स इस हाईवे पर जाती हैं। तो ये जो यहाँ पर रोड्स होती हैं इनका काम होता है कि यहाँ से ट्रैफिक हाईवे की तरफ जाए, तो इन रोड्स को बोला जाता है बाईपास। ठीक है, क्या बोला जाता है, बाईपास। तो आप देख सकते हैं वर्ड यहाँ पर लिखा हुआ है पास, तो हम इसको क्या कर देंगे, बाईपास। आई होप आपकी भी, अ, सिटी में कई सारे बाईपासेस होंगे, तो bypass would be the right word. Next हमारा सेंटेंस देखते हैं। नेक्स्ट है कि Gautam's dash on life changed when he realized that the world is full of sorrow. यहाँ पर गौतम की बात हो रही है, चाहे आप गौतम बुद्ध की बात करें या फिर किसी पर्सन गौतम की बात करें, दोनों में ही फिट सही बैठेगा कि गौतम का लाइफ को देखने का नजरिया ही चेंज हो गया जब उसने रियलाइज किया कि दुनिया कितने दुखों से भरी हुई है। तो खुद की लाइफ के लिए उसका नजरिया चेंज हो गया। तो यहाँ पर वर्ड यूज हुआ है, वर्ब यूज हुई है लुक। तो जब हम नजरिया की बात करते हैं तो लुक से हम बनाएँगे लुक आउट। ठीक है, हम किसी को बोलते हैं ना कि इसका लुक आउट बहुत नेगेटिव है, यानी इसका नजरिया बहुत नेगेटिव है। ठीक है, तो लुक आउट मतलब नजरिया। तो गौतम का लाइफ को देखने का नजरिया ही चेंज हो गया जब उसने ये रियलाइज किया कि दुनिया में कितना सारा गम है और मेरा कितना सारा कम है। ठीक है।
नेक्स्ट हमारा सेंटेंस देखते हैं कि Rakesh seemed unusually dash after the game. Game खत्म होने के बाद में राकेश कैसा दिख रहा था, ठीक है, अनयूजुअली कास्ट। अब यहाँ पर कास्ट वर्ड यूज हुआ है, तो जो कास्ट वर्ड है उसके साथ में अगर मैं लगा देती हूँ डाउन कास्ट, तो इसका मतलब हो जाता है काफी निराश, परेशान, हताश, ठीक है। सो डाउन कास्ट का मतलब होगा निराश, ओके, ठीक है। तो राकेश कैसा लग रहा था, बहुत ही निराश हताश लग रहा था गेम के बाद में, तो या तो गेम वो हार गया था, तो इसीलिए ये डाउन कास्ट वर्ड यूज होगा, ठीक है। ये सारे पाँचों सेंटेंसेस थे, इनमें जो सही वर्ड लग रहा था वो हमने यहाँ पर सॉल्व कर लिया है। सबसे पहले तो वो Poem देख लेते हैं, ठीक है, बहुत ही प्यारी Poem है, ठीक है, और काफी कुछ चीजें ना आपको सीखने को मिलेंगी इस Poem से, okay. So I think I could turn and live with animals as they are so placid and self-contained. I stand and look at them long and long. अब देखिए सबसे पहले तो मीनिंग्स देख लेते हैं। प्लेसिड, ठीक है, प्लेसिड का मतलब होता है पीसफुल, ठीक है, मतलब जो बहुत ही ज्यादा शांति जिसके पास हो, बहुत ज्यादा सेटिस्फाइड हो। और यहाँ पर एक वर्ड आया है कंटेंट, ठीक है, वैसे नॉर्मली हम वर्ड क्या लिखते हैं, लाइक this, content, ठीक है, कंटेंट वर्ड लिख लेते हैं हम, और कंटेंटेड मतलब ऐसा पर्सन जो कि सेटिस्फाइड है। लेकिन अगर आप थोड़ा सा फोकस करोगे तो यहाँ पर इन्होंने कंटेन वर्ड यूज किया है, इसका मतलब कहीं ना कहीं एक डीप मीनिंग इन्होंने हमें दिया है। कंटेंट का मतलब कि उनके पास सब कुछ है, ऐसा वो प्रिटेंड करते हैं, और कहीं ना कहीं सही भी है। आज किसी Animal को आपने देखा है किसी चीजों के लिए लड़ते हुए कि मुझे ये भी चाहिए, मुझे फोन चाहिए, मोबाइल चाहिए, वो खुद में ही क्या है, बहुत ही ज्यादा सेल्फ कॉन्सेंट्रेटेड है, मतलब उन्हें जो जो चीजें चाहिए वो उनके पास है और उन्हें ऐसा लगता है। ओके, चलिए अब I stand and look at them long and long, ठीक है, चलिए अब Poem की तरफ चलते हैं। I think I could turn and live with animals, they are so placid, self content, ठीक है। अब यहाँ पर सबसे पहले एक बार ना पोएट की बात कर लेते हैं, ठीक है। इस Poem के जो पोएट हैं उनका नाम है वॉल्ट वाइटमैन, ठीक है। वॉल्ट वाइटमैन इस Poem के पोएट का नाम है, और वॉल्ट वाइटमैन ओरिजिन इनका एक अमेरिकन था, एक अमेरिकन ये बहुत ही फेमस और कहीं ना कहीं हम कहेंगे रेवोल्यूशनरी पोएट्स थे, यानी इन्होंने एक कह सकते हैं क्रांति ला दी थी Poem की, अ, फील्ड में, इंडस्ट्री में, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा ना डीप और मीनिंगफुल पोएम्स लिखते थे, जो कि कहीं ना कहीं कई लोगों के रिलीजियस पॉइंट्स को, बिलीफ्स को कहीं ना कहीं हर्ट करती थी, तो इसीलिए इन्हें एक रेवोल्यूशनरी पोएट बोला जाता था। और थोड़ा सा जो आइडिया है ना, लेकिन ये लाइफ को बहुत, इनका जो लाइफ को लेकर जीने का तरीका या देखने का तरीका बिल्कुल अलग था, ठीक है। सो वॉल्ट वाइटमैन नाम आपको याद रखना है। तो वॉल्ट वाइटमैन कहते हैं कि I could टर्न एंड, अब देखो ये बोल रहे हैं कि I could turn, मतलब मैं टर्न होकर मैं एनिमल्स के साथ रह सकता हूँ। टर्न कैसे होंगे? अभी वो कहाँ रह रहे हैं? अभी वो रह रहे हैं ह्यूमन बींग्स के साथ, ठीक है। तो वो कह रहे हैं I could turn, मतलब मैं वापस जा के और एनिमल्स के साथ रह सकता हूँ, कि मैं जो ये दुनियादारी है ह्यूमन बींग्स है इनको छोड़ के एनिमल्स के पास रह सकता हूँ। They are so placed, वो इतने पीसफुल, सेटिस्फाइड, सेल्फ कंटेन्ड, यानी खुद में ही इतने सेटिस्फाइड हैं, इसी वजह से मैं उनके साथ रह सकता हूँ। Okay, I stand and look at them long and long. और ये चीज उन्हें कैसे आई है वॉल्ट वाइटमैन को, कि मैं उन्हें खड़ा रहता हूँ और मैं उन्हें देखता हूँ और काफी लंबे टाइम तक, मतलब लॉन्ग एंड लॉन्ग, काफी घंटों तक, काफी मिनटों तक मैं एनिमल्स को देखता रहता हूँ। और मैं ऑब्जर्व मैंने क्या किया है कि वो बहुत ज्यादा प्लेसेड, बहुत ज्यादा सेल्फ कंटेन्ड है, ठीक है। तो बहुत ही अच्छी यहाँ पर बात लिखी हुई है, ठीक है, कि मैं वापस जाकर, मतलब ह्यूमन बींग्स से निकलकर, लोगों से निकलकर, सोसाइटी से निकलकर मैं एनिमल्स के साथ रह सकता हूँ, क्योंकि वो बहुत ज्यादा पीसफुल एंड सेटिस्फाइड है खुद से। ओके, आगे देखते हैं। They do not sweat और वाइन अबाउट their condition, ठीक है। They do not sweat, sweat का मतलब होता है टू वर्क हार्ड। हमें पसीना कब आता है? जब हम मेहनत करते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि वो बहुत ज्यादा हार्ड वर्क नहीं करते, क्योंकि हार्ड वर्क भी क्या है, कहीं ना कहीं हम अपनी बॉडी को, माइंड को प्रेशराइज कर रहे हैं, तो वो स्वेट नहीं करते यानी हार्ड वर्क नहीं करते। एंड वाइन, वाइन का मतलब होता है क्राइंग, ठीक है, और वो रोते नहीं हैं अपनी कंडीशन पर। हमें क्या, वो भली चाहे कैसी भी कंडीशन में, they never cry about it, वो कभी भी वर्क हार्ड नहीं करते। Okay, they do not lie awake in the dark and weep for their sins, ठीक है। डार्क का मतलब है यहाँ पर नाइट से, कि वो रात के टाइम जगते नहीं हैं और रोते नहीं हैं अपने सिंस के बारे में। जैसे ह्यूमन बींग्स क्या करते हैं, अगर मान लीजिए उन्होंने कुछ गलत काम किया है तो वो रात रात भर सोते नहीं हैं, अपने सिंस, अपने मतलब पापों के बारे में रोते नहीं हैं एनिमल्स, ठीक है, जैसे ह्यूमन बींग्स करते हैं। ओके, तो यहाँ पर ये चीज लिखी हुई है। अब यहाँ पर ना इसको थोड़ा सा पॉजिटिव मीनिंग इसका समझते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको लग रहा होगा कि हमें भी ऐसा करना चाहिए, कुछ गलत काम कर रहे हैं तो हमें उसके बारे में पछतावा नहीं करना चाहिए। नहीं, ऐसा नहीं लिखा हुआ। यहाँ पर जो हमारे पोएट है वो ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि वो कोई पाप करते ही नहीं है। आज हम कोई पाप करेंगे, कुछ गलत काम करेंगे तो हमें रोना आएगा, एंजाइटी होगी। एनिमल्स वो चीज़ नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि वो कोई पाप करते ही नहीं है। क्या आपने कभी किसी Animal को देखा है कुछ चुराते हुए या फिर किसी को हर्ट करते हुए, किसी को धोखा देते हुए? नहीं। ओके, They do not make me sick discussing their duty to God. Not one is dissatisfied, no one is demented with the mania of owning things. ठीक है, ये वाली लाइन देखते हैं, थोड़ी सी ये कह सकते हैं ना ऐसा पॉइंट है जिसको मतलब लोग इस पर सवाल उठा सकते हैं, लेकिन मैं इसको आपका पॉजिटिव मीनिंग भी समझाऊंगी कि यहाँ पर हमारे व्हाइट मैन कह रहे हैं कि वो मुझे सिक फील नहीं कराते, मतलब मेरा दिमाग खराब नहीं करते वो ड्यूटी टू गॉड, मतलब कि गॉड के प्रति हमारी क्या ड्यूटीज हैं ये चीज़ डिस्कस करने में। अब देखिए इसका पॉजिटिव मीनिंग क्या है। आज आप देखते हैं आसपास जो लड़ाई झगड़े हो रहे हैं कंट्रीज में, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज आपस में लड़ रही हैं on on point of religion, religion के पॉइंट पर क्या कर रहे हैं वो लोग लड़ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं वो क्या बोल रहे हैं कि ये हमारी ड्यूटी है, हमारी ड्यूटी टू गॉड है कि गॉड ने हमें भेजा है ये सब करने के लिए, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जो लड़ाइयाँ हो रही हैं वो रिलीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से हो रही हैं। तो ऐसे में यहाँ पर व्हाइट मैन कह रहे हैं कि एनिमल्स ये चीज नहीं करते हैं, एनिमल्स यूं सबको जाके नहीं बता रहे हैं कि आपकी ये ड्यूटी है गॉड के लिए, आप ये कीजिए, और उस वजह से वो वायलेंस नहीं फैला रहे हैं। ओके, तो ये एक पॉजिटिव मीनिंग है इसका। नेक्स्ट है not one is dissatisfied, कोई भी Animal डिससेटिस्फाइड नहीं है। कभी आपने किसी Animal को देखा है कि बड़ा टेंशन में है, वो एंजाइटी में है? नहीं। No one is demented, demented का मतलब है पागलों जैसे बिहेव नहीं कर रहा है कोई भी, with the mania for owning things, कि मुझे ये भी चाहिए। ओनिंग थिंग्स मतलब हर चीजों का पोजेशन, तो मेनिया का मतलब होता है पागलपन, कि कोई भी Animal पागलों जैसे चीजें कलेक्ट करने में बिलीव नहीं कर रहा है। ये जो पागलपन है ना हमारा कि हमें ये भी चाहिए, ये भी चीजें कलेक्ट करते रहें। घर में आपके पास कितने ऐसे कपड़े हैं जो आपको नहीं चाहिए, आपने कभी नहीं पहने होंगे, लेकिन still you want to own the things. तो एनिमल्स क्या करते हैं, they believe in the freedom, they believe in living their life, ना कि ये भी चीज मुझे चाहिए, मुझे मोबाइल फोन चाहिए, मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए, ऐसे नहीं कर रहे हैं वो। तो यहाँ पर वो बोल रहे हैं कि एनिमल्स इसलिए अच्छे हैं क्योंकि वो खुद से सेटिस्फाइड हैं और वो पागलों जैसे चीजों को कलेक्ट करने में बिलीव नहीं कर रहे हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं कि not one kneels to another not to his kind that lived a thousand year ago. ठीक है, नील्स का मतलब होता है घुटने टेकना। ठीक है, यहाँ पर भी अगेन ये ऐसी पोएट्री थी जो कहीं ना कहीं कई कॉन्फ्लिक्ट्स इन्होंने आ, कह सकते हैं ना क्रिएट किए, कई लोगों ने इस पर जवाब उठाए। तो ये बोल रहे हैं कि एनिमल्स एक दूसरे के सामने बो डाउन नहीं करते हैं। ठीक है, उन लोगों के सामने, जैसे आपने कभी सुना होगा किसी के कोई गुरु होते हैं, किसी के कोई पहले के कोई महात्मा रहे होंगे, उनके सामने वो बो डाउन करते हैं, यानी उनको प्रे करते हैं, वर्शिप करते हैं। तो एनिमल्स वैसे नहीं करते हैं कि आपसे जो हजारों साल पहले किसी पर्सन का जन्म हुआ आप उसको पूजा कर रहे हो, उसकी उसकी वर्शिप कर रहे हो। एनिमल्स ये चीज़ नहीं करते हैं। ठीक है, अगेन जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि वॉल्ट वाइटमैन कैसे टाइप के पोएट थे, काफ़ी रिवोल्यूशनरी। ठीक है, ओके, सो काफी साल पहले जो आपके जैसे, मतलब उनके जैसे एनिमल्स ही जो रहे हैं, उनकी वो पूजा नहीं करते हैं, उनको वर्शिप नहीं करते हैं।
Not one is respectable और unhappy over the whole earth, ठीक है। किसी को भी ऐसा फीलिंग नहीं है कि मेरी रिस्पेक्ट ज्यादा होनी चाहिए। कभी लायन नहीं बोलता कि मेरी रिस्पेक्ट करो, कभी एलिफेंट नहीं बोलता मेरी रिस्पेक्ट करो। कोई भी रिस्पेक्टेबल नहीं है और कोई भी अनहैप्पी नहीं है, कोई भी इस बात से नाखुश नहीं है। जैसे ह्यूमंस में क्या होता है, कोई भी बड़ा पॉलिटिशियन है या फिर कोई बड़ी पोजीशन पर पर्सन है तो वो चाहेगा कि लोग उसकी रिस्पेक्ट करें, ठीक है। लेकिन एनिमल्स में ऐसा कुछ नहीं होता, they do not demand your respect, okay. So they show their relations to me and I accept them. तो वो अपने रिलेशंस मेरे सामने शो करते हैं, यानी जो उनके मन में होता है, भले एक जानवर अगर मेरे, मेरे साथ वायलेंट बिहेव करना चाहता है वो करता है, कोई मेरे साथ फ्रेंडली बिहेव करना चाहता है वो करता है, एंड आई एक्सेप्ट देम। मुझे पता है कि वो पर्सन ऐसा ही है, ठीक है, मतलब वो Animal है, जैसे शेर है तो मैं शेर के सामने नहीं जाऊंगी, क्योंकि मुझे पता है वो मुझे खाएगा। एक डॉग है या कैट है या जो पेट एनिमल्स हैं उनके साथ I can maintain friendship, okay. They bring me tokens of myself, they evince them plainly in their possession, ठीक है। वो मेरे पास क्या लेके आते हैं, टोकन्स लेके आते हैं, मेरे खुद के टोकन्स। अब यहाँ पर ना एक बहुत डीप बात की गई है कि ह्यूमंस जो है ना वो अपने टोकन्स भूल गए हैं। टोकन्स मतलब जो हमारा एक रिसेम्बलेंस है, एक्चुअल जो हमारा नेचर है ह्यूमंस भूल चुके हैं, क्योंकि टाइम इतना निकला जा रहा है, एक जो ह्यूमन वैल्यूज थी वो धीरे धीरे क्या हो रही है, कम हो रही हैं, ठीक है। लेकिन जो यहाँ पर एनिमल्स हैं उन्होंने अभी भी वो चीजें पजेस की हुई हैं, यानी एनिमल्स ने अपना नेचर नहीं बदला है। चाहे हजार साल पहले एक Animal जैसे बिहेव करता था, अभी भी वही Animal सेम तरीके से बिहेव करता है, लेकिन ह्यूमंस ने कोर्स ऑफ द टाइम अपना बिहेवियर चेंज कर दिया है, ओके। तो यहाँ पर हमारे व्हाइट मैन कह रहे हैं कि वो मुझे मेरे टोकन्स लाके देते हैं जो कि हम तो भूल गए, लेकिन उन लोगों ने अपने पोजेशन किया हुआ है, यानी अपने टोकन्स संभाले हुए हैं, यानी अपना जो अस्तित्व है, अपना जो एग्जिस्टेंस है, अपनी जो वैल्यूज हैं उनको वो कैरी करके लाए हैं आगे, हम पीछे भूल आए। तो वो क्या लाके देते हैं मुझे, मुझे वो टोकन लाके देते हैं कि ये देखो तुम पीछे भूल कर आ गए हो। तो कहीं ना कहीं एनिमल्स हमें एक बेटर ह्यूमन बीइंग बनना भी सिखाते हैं, ओके। आगे देखते हैं। I wonder where they get those tokens. मैं सोचता हूँ उन्हें ये टोकन्स कहाँ मिले। Did I pass that way huge times ago और नेग्लिजेंटली ड्रॉप देम? ये जो टोकन्स हैं, यानी जो ये लोग मुझे मेरा एग्जिस्टेंस बताते हैं, ये कहाँ से मिले उन्हें? या तो मैंने उन्हें पास किया था कभी, यानी मैंने उन्हें कभी दिए थे, या फिर मैंने नेग्लिजेंटली, या फिर नेग्लिजेंटली का मतलब होता है इग्नोर कर दिया था मैंने उन्हें और मैंने उन्हें कहीं गिरा दिया था, ठीक है। मतलब ह्यूमंस जो अपना एग्जिस्टेंस छोड़ के आ गए थे, वो जो एग्जिस्टेंस है उन्हें कौन याद दिलाता है? ह्यूमंस याद दिलाते हैं। तो यहाँ पर व्हाइट मैन पूछ रहे हैं कि कहाँ से मिले हैं उन्हें ये टोकन्स, इन्हें मैंने ही कहीं छोड़ आए थे, मतलब ह्यूमंस ही कहीं छोड़ के आ गए थे, या फिर इन्हें हमने पास किया है, यानी इन्हें हमने दिए हैं ये टोकन्स, ठीक है। बहुत ही प्यारी Poem थी ये, ठीक है। व्हाइटमैन, वॉल्ट व्हाइटमैन ने ये लिखी है एंड इनकी ये जो Poem थी song of myself leaves of grass नाम की बुक में, उसमें से ये छोटा सा पैरा लिया गया है, ओके।
सो, बहुत ही प्यारी Poem है, कभी अगर मौका मिले तो सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ ये भी Poem जरूर पढ़िएगा और अभी गूगल करो आपको मिल जाएगी ये Poem। एंड काफ़ी कुछ चीज़ सीखने को मिला हमें उनसे। अभी हम आगे इसके क्वेश्चन आंसर्स भी करेंगे, सो मेक श्योर आप एंड तक वीडियो देखो, ठीक है, छोड़ना नहीं है वीडियो को। चलो फिर क्वेश्चन आंसर्स देख लेते हैं जल्दी से। सबसे जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो हमारी स्टार्टिंग वाली जो लाइन थी ना उसी से ही है कि notice the use of the word turn in the first line. I think I could turn and live with animals. आपने वो टर्न वर्ड नोटिस किया जो फर्स्ट लाइन में था कि I think I could turn and live with animals. What is the poet turning from? मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया। क्या वो ऐसी चीज है जिससे पोएट टर्न कर रहा है, मतलब मुंह मोड़ रहा है। किस चीज से मुंह मोड़ रहा है मैंने आपको बता दिया, अभी बताया मैंने आपको। Okay, the poet is turning away from human beings to live with animals because he thinks animal have a calm, self-contained and non-complaining nature. ठीक है, जो पोएट है वो किससे टर्न हो रहा है? ह्यूमन बीइंग से। और कहाँ जा रहा है? एनिमल्स के पास, क्योंकि उन्हें लगता है कि एनिमल्स बहुत ही काम होते हैं, काफी पीसफुल रहते हैं, काफी सेल्फ कंटेन मतलब सेटिस्फाइड होते हैं खुद से और कभी भी कंप्लेन नहीं करते हैं, रोते नहीं हैं चीजों के बारे में। On the contrary he feels humans are complicated and false in comparison to animals. ठीक है, और यहाँ पर दूसरे हैंड पर मतलब on the contrary, on the other hand वो बोलते हैं कि ह्यूमंस जो है थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड हैं, उन्हें सिर्फ पोजीशन से मतलब है, कंप्लेन से मतलब है, वर्क हार्ड से मतलब है, और वो एनिमल्स की तुलना में काफी बेकार है। ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पर पोएट कह रहा है कि मैं ह्यूमंस से निकल के एनिमल्स में चला जाऊं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Mention three things that humans do and animals don't. इस Poem से जो क्वेश्चंस आए हैं उनमें पूछा गया है, तो मेक श्योर आप इसको क्वेश्चन मार्क कर ले। और बहुत तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि Animal और ह्यूमंस में कंपैरिजन करो, ठीक है, विच इज बेटर ह्यूमंस और द एनिमल्स, इस तरह से क्वेश्चन आ सकता है, लेकिन आंसर सेम ही होगा। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वो तीन चीजें जो ह्यूमंस करते हैं और एनिमल्स नहीं करते, ऐसी तीन चीजें बतानी है। ठीक है, एक एक करके बताते जाएंगे, वन टू एंड तीन, तीन चीजें बतानी है। सबसे पहले human complains about small things and are always dissatisfied. Human अपनी कंडीशन से, अपनी लाइफ से हमेशा कंप्लेन करते रहते हैं और हमेशा डिससेटिस्फाइड रहते हैं। On the other hand, animals are non-complaining creatures who are satisfied with whatever they have. और दूसरे हाथ पर, मतलब दूसरे जगह पर, एनिमल्स काफी सेल्फ सेटिस्फाइड हैं और नॉन कंप्लेनिंग क्रिएचर्स हैं, जो जो भी उनके पास है उससे वो खुश हैं। ठीक है, पहला हो गया। ठीक है, दूसरा होगा human being sweat and work hard to earn their living and they whine about their condition always. ठीक है, ह्यूमन बीइंग जो है वो बहुत ही हार्ड वर्क करते हैं, बहुत ही मेहनत करते हैं, पसीना बहाते हैं और अपनी लिविंग यानी अपने खाने पीने की चीजों का जुगाड़ करते हैं और लग्जरी चीजें भी उन्हें चाहिए, और तो भी वो हमेशा क्या करते रहते हैं, अपनी कंडीशन के बारे में वाइन करते रहते हैं, यानी रोते रहते हैं। वहीं animals are placid creatures and do not sulk about their condition at any time. ठीक है, वहीं एनिमल्स क्या है, बहुत ही प्लेसिड यानी काफी ज्यादा पीसफुल, क्या है, क्रिएचर्स हैं और वो कभी भी अपनी कंडीशन के बारे में रोते नहीं हैं या फिर दुख का बखान नहीं करते हैं, ठीक है। ये दो हमने डिफरेंस किए, थर्ड देख लेते हैं। Humans are fond of materialistic things as this makes them happy. ये सबसे अच्छी चीज है और मुझे ना इस Poem में सबसे अच्छी चीज लगी है कि ह्यूमंस क्या है, मटीरियलिस्टिक चीजें कि table, sofa, gold, jewellery, diamonds, mobile phone, computer, ये सारी चीजें हमें इकट्ठा करनी है, भले हमें इनकी जरूरत है या नहीं है, ठीक है। ह्यूमंस किसमें बिलीव करते हैं, मटीरियलिस्टिक चीजों में, मतलब ऐसे उनको फीलिंग से मतलब नहीं है, उनको चीजें चाहिए, ठीक है। On the contrary, on animals are non-demanding creatures and do not behave irrationally just to possess worldly pleasures. ठीक है, ह्यूमंस क्या है, वहीं दूसरे हाथ पर जो एनिमल्स हैं वो क्या हैं, अनडिमांडिंग, मतलब उनको किसी चीज की डिमांड नहीं है, उनको बस ये है कहीं कहीं किसी पेड़ से फ्रूट्स मिल जाएं या फिर खाने को बस खाना मिल जाए, that's it, ठीक है। वो अपना खुद ही कर रहे हैं, उनको पोजेशन नहीं चाहिए। कभी आपने किसी Animal को देखा कि मुझे ज्वेलरी चाहिए, अच्छा सा मुझे बेल्ट चाहिए, अच्छे अच्छे मुझे कपड़े चाहिए, एक नहीं मुझे पचास जोड़ी कपड़े चाहिए, नहीं। तो वो कभी भी जो इरेशनली मतलब पागलों जैसे बिहेव नहीं करते हैं वर्ल्डली प्लेजर्स को कलेक्ट करने में, पजेस करने में। तो ये तीन यहाँ पर पॉइंट्स हैं। एक पॉइंट आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि क्या वो ऐसा पॉइंट है जो ह्यूमंस करते हैं और एनिमल्स नहीं करते हैं, ठीक है। एक मुझे डिफरेंस आप कमेंट सेक्शन में बताओगे, अभी लिखो, ठीक है। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। Do humans kneel to other humans who lived thousands of years ago? Discuss this in groups. ठीक है, वैसे ये डिस्कशन वाला क्वेश्चन है बट मैं आपको आंसर बता दूंगी कि क्या ह्यूमंस उन ह्यूमंस के सामने झुकते हैं, नील करते हैं या फिर उन्हें वर्शिप करते हैं जो उनसे भी थाउजेंड ईयर्स पहले पैदा हुए थे, ठीक है, या फिर इस दुनिया में आए थे, ठीक है। ऑब्वियसली इस Poem में हमें बताया ही है definitely. Yes, humans kneel to other humans who lived thousand years ago due to cultural traditions और रिलीजियस बिलीफ, ठीक है। बिल्कुल थाउजेंड्स ईयर्स पहले जो भी हमारे गुरु महात्मा रहे थे उनके हम वर्शिप करते हैं, उनके आगे नील करते हैं। लेकिन ये क्यों है? क्योंकि हमारे कल्चरल ट्रेडिशंस हैं या फिर हमारे रिलीजियस बिलीफ्स हैं, ठीक है। आपने भी कई बार ऐसा देखा होगा कि आपकी मम्मी आपके बर्थडे पर कहती होंगी कि ये आपके परदादा जी हैं, ये आपके एंसेस्टर्स थे, तो इनसे आप वर्शिप कीजिए इनकी या इनकी प्रेयर्स कीजिए, ठीक है। तो कई बार आप ऐसे करते होंगे। तो ऐसे ही हमें क्या करना चाहिए, आ, ऐसा मैं आपको नहीं कह रही कि ऐसा आपको नहीं करना चाहिए, लेकिन यहाँ पे पोइट अपना पॉइंट रख रहा है वाइटमैन कि ह्यूमंस ऐसा करते हैं, एनिमल्स ऐसा नहीं करते हैं। They fold their hands in humility and worship their ancestors just to show respect by kneeling down in front of their portraits. ठीक है, तो वो अपने हाथ फोल्ड करते हैं, हाथ जोड़ते हैं, वर्शिप करते हैं अपने एंसेस्टर्स को और उनकी जो पोर्ट्रेट्स होती हैं, पिक्चर्स होती हैं या उनकी आइडल्स होती हैं, उनके सामने झुकते हैं, ठीक है। ये कल्चरल ट्रेडिशंस को लेकर है। अब आपके भी कल्चर में, चाहे आप किसी भी कल्चर से, किसी भी रिलीजन से बिलोंग करते हो, कहीं ना कहीं ये पार्ट आपके भी होगा कि ये हम अपने एंसेस्टर्स या फिर अपने जो पहले हमसे पैदा हुए थे उन्होंने कुछ जो उन्होंने स्पेशल काम किए, कुछ सुपरनेचुरल पावर्स थी उनके पास, तो ऐसे लोगों के सामने हम क्या करते हैं, झुकते हैं और उनको प्रे करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये बताया गया कि एनिमल्स ऐसा नहीं करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं।
What are the tokens that the poet says he may have dropped long ago and which the animals have kept for him? ठीक है, अब यहाँ पर वो टोकन्स क्या हैं जो कि हमारे व्हाइट मैन कह रहे हैं, यानी हमारे पोइट कह रहे हैं कि मैंने वो गिरा दिए थे, यानी पीछे छोड़ दिए थे, और जो कि एनिमल्स मुझे वापस ला कर देते हैं या फिर एनिमल्स ने रखे हुए हैं, क्या वो टोकन्स हैं? ठीक है, तो यहाँ पर आपको कुछ हिंट्स भी दिए हुए हैं, आप इसका भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको आंसर बता देती हूँ। बहुत ही सिंपल सा आंसर हम लिखेंगे कि the tokens mentioned by white man in the poem indicate the symbols of true nature of human beings. ठीक है, यहाँ पर जो व्हाइट मैन ने कुछ टोकन्स लिखे हैं वो क्या है, हमारे जो ह्यूमन बींग्स हैं उनका ट्रू नेचर, वो टोकन्स की बात हो रही है। He intends to convey that as civilization flourished, human lost their natural instincts and move away from the tokens of virtue such as contentment, honesty and innocence. देखो, कंटेनमेंट यानी सेटिस्फेक्शन, ऑनेस्टी यानी ईमानदारी, इनोसेंस, इनोसेंट मतलब एक भोलापन, किसी को चीट नहीं करना, ये सारी चीजें हमारे वो टोकन्स थे जो हम भूल आए हैं। ठीक है, ह्यूमंस जो है वो क्या करते हैं, अपने सारे जो अच्छी चीजें होती हैं जो उनको ह्यूमन बनाती हैं उनको वो पीछे छोड़ आए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर बोल रहे हैं कि जैसे जैसे टाइम निकल रहा है, सिविलाइजेशन फ्लरिश हो रही हैं, यानी आगे फल फूल रही हैं, बढ़ रही हैं सिविलाइजेशन, टाइम निकला जा रहा है, वैसे वैसे ह्यूमंस अपने जो वैल्यूज हैं उनको पीछे छोड़ रहे हैं। Okay, they became more self centred and the desire to desire to possess worldly pleasures took over their minds. ठीक है, वो बहुत ही ज्यादा सेल्फ सेंटर्ड बन चुके हैं, उन्हें दूसरों की परवाह नहीं है, खुद पर ही फोकस वो करते हैं और दुनिया के जितने भी जो मटेरियलिस्टिक चीजें हैं उनको पजेस करना चाहते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं, they lost their human touch in due course of time. Time के साथ वो जो उनका ह्यूमन टच था, ह्यूमन वैल्यूज थी, उसको वो भूल चुके हैं। ऑन द कॉन्ट्ररी, मतलब दूसरी ही जगह पर, animals have always carried forward their real instincts and continue to do so. Animals जो हैं वो अपना रियल इंस्टिंक्ट, रियल जो उनके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उनको आगे लेकर आए हैं। जैसा मैंने बताया था कि हजार साल पहले जैसे एक Animal बिहेव करता था वैसे ही वो अभी करता है। ठीक है, the poet looks at those characteristics and wonders where he had negligently lost his true nature. ठीक है, तो पोएट जो है वो देखता है एनिमल्स को और उन कैरेक्टरिस्टिक्स को देखता है और बोलता है कि हम ह्यूमंस, मतलब मैं कहाँ भूल आया हूँ अपने इन टोकन्स को, अपने इन वैल्यूज को। ठीक है, बहुत ही प्यारी ये Poem है, काफी सारी चीजें हमने इस Poem में सीखी। I hope आपको Poem अच्छी लगी होगी। तो मुझे कमेंट सेक्शन में पहली चीज आप ये बताएंगे कि ह्यूमंस और एनिमल्स में एक ऐसा कैरेक्टरिस्टिक जो आपको चैप्टर में नहीं मिलेगा, वो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। एंड वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, एंड साथ ही चैनल को SCRIBE करके रखो। आप में से बहुत सारे लोगों ने अभी SCRIBE नहीं किया है चैनल को, क्योंकि आपको बहुत सारी वीडियोस ना इसी चैनल पे मिलेंगी। सो मेक श्योर आप चैनल को SCRIBE करके रखें। Thank you so much.